हेलो एवरीवन, क्या हालचाल है आप लोगों के? आप लोगों को ऑडियो वीडियो दिख रही है? हाय, आ, देख लेते हैं। हाय एवरीवन, क्या हाल चाल है आप लोगों के? एक बार चैट सेक्शन में बता देंगे आप मेरी आवाज़ सुन पा रहे हैं तो। मुझे मैं सुन रही हूँ, मैं मेकअप कर रही हूँ, मेकअप नहीं कर रही थी बेटा, बस थोड़ा सा टाइम लग गया। हेलो हेलो, जल्दी से ज्वाइन कर लेंगे, जल्दी से अपने फ्रेंड्स को ज्वाइन करवा देंगे। आज हम करने वाले हैं frog. बहुत दिन बाद मैं लाइव सेशन ले रही हूँ, बहुत खुशी हो रही है मुझे तुम लोगों से बात करके। चैट सेक्शन में यार जल्दी जल्दी मचा दो यार, हेलो हाय लिख दो। हेलो हाय एवरीवन, कैसी तैयारी चल रही है आप लोगों की neet की? आप लोगों के मैसेजेस नहीं मिल रहे मुझे somehow. Hello, good evening, good evening बच्चों। सो, मैं ये एज्यूम करके चल रही हूँ कि आपको सब सुन रहा है। आवाज कर लूँ? frog गंदा नहीं है, frog इजी है, ठीक है। मुझे मेरी आवाज आ रही है। हाय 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 बच्चों, मैं इतनी ज़्यादा एक्साइटेड इसलिए भी हूँ क्योंकि मैं अपना क्रैश कोर्स लाने वाली हूँ। आ, बहुत ही मेहनत के साथ और बहुत ही प्यार के साथ मैंने दो हज़ार चौबीस वाले बच्चों के लिए क्यूरेट किया अपना क्रैश कोर्स। जनवरी में ये क्रैश कोर्स शुरू हो जाएगा, जनवरी फरवरी और थोड़ा पोर्शन मार्च का, तीन महीने में इतने बढ़िया तरीके से मैंने ये फॉर्मेट बनाने की कोशिश करी है इस क्रैश कोर्स में कि जैसे आपका एक या दो दिन में चैप्टर कवर हो जाए, ठीक है, नोट्स के साथ बढ़िया आपके नोट्स मैं आपको दे दूं बना के। उसके बाद मैं क्लास में ही आपको क्वेश्चन प्रैक्टिस कराऊं। क्लास में क्वेश्चन प्रैक्टिस कराने से ही बेटा बात बनेगी, क्योंकि अगर आप खुद से क्वेश्चन प्रैक्टिस कर रहे होते तो ऑलरेडी आप लोगों के नंबर बहुत अच्छे अच्छे आ रहे होते। सो क्वेश्चन प्रैक्टिस भी मेरे हैंडमेड क्वेश्चंस जो मैं बना रही हूँ और मेरी टीम बैठ के बना रही है, वहां से आपको मैं क्लास के अंदर ही क्वेश्चन प्रैक्टिस कराऊंगी। प्लस आपको डीपीपीज और असाइनमेंट मिलेंगी। और ये क्रैश कोर्स बहुत ही रीजनेबल प्राइस में मेरे ऐप पे आप लोगों को अवेलेबल होगा। तो ऐप मेरी लॉन्च होने वाली है, जस्ट आप थोड़ा सा वेट कीजिए। एंड क्रैश कोर्स के साथ हम लोग धमाल मचा देंगे neet दो हज़ार चौबीस में। आप लोगों को लगेगा ही नहीं ऐसा कि biology में क्या मतलब मुश्किल क्या है। याद करना मुश्किल होता है, समझ तो हम लोगों को आ ही जाता है, जब लेक्चर्स पढ़े हैं यूट्यूब पे मेरे तो समझ तो आप लोगों को वहां से आ ही जाएगा, लेकिन याद करने में डिफिकल्टी होती है कि इतना सारा समअप कैसे करें। एक तो चैप्टर्स कम हो गए, साथ में ही क्रैश कोर्स की हेल्प से हम उसे समअप कर देंगे जो चैप्टर्स हमारे हैं, बढ़िया तरीके से उसको लर्न कर लेंगे। चलिए frog शुरू करते हैं। आज इसकी थ्योरी करेंगे, प्लस इसके कुछ क्वेश्चंस मैं लेके आई हूँ जो मैंने खुद बनाए हुए हैं, प्लस इसके पीवाईक्यूज हम लोग करेंगे, प्लस एनसीईआरटी करेंगे। चलो जय माता दी बोलो और शुरू करो। frog जो हम पढ़ रहे हैं, हम इंडियन बुल frog के बारे में बात करेंगे बेटा। यहाँ पे देखो, frog में तो बहुत सारा वो आ सकता है आगे, ऑर्गेनिजम्स आ सकते हैं। हम बात कर रहे हैं इंडियन बुल frog के बारे में, जो कि most common species of frog है फाउंड इन इंडिया। इंडिया में सबसे ज्यादा मात्रा में अगर कोई frog पाया जाता है तो वो यही है। इसका साइंटिफिक नेम है राना टिग्रीना, ठीक है, जिसमें से तुम्हें पहले पहला अक्षर पता है जीनस होता है और दूसरा अक्षर तुम्हें पता है स्पीशीज होता है। इस स्पीशीज में भी बहुत सारे और आगे वो होते हैं, जीनस वो रहते हैं, सॉरी मतलब मैं <laughs> आज बहुत दिन बाद लाइव आई हूँ ना, तभी मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हो रही हूँ। सो, हमें इस पर्टिकुलर स्पीशीज के बारे में ही बात करनी है, राना टिग्रीना के बारे में। ये सब कुछ जो आगे बातें होंगी राना टिग्रीना के बारे में ही होगी। पहली बात तो तुम्हें ये याद होना चाहिए। दूसरी बात, कौन सी क्लास में आता है? Class Amphibia, phylum Chordata. Chordata के अंदर फर्दर तुम्हें पता है बहुत सारी क्लासेस होती हैं, जैसे कि पाइसिस हो गया जिसमें मछलियां आती हैं, एम्फीबिया हो गया जिसमें सारे एम्फीबियंस आते हैं, then हमारा रेप्टीलिया हो गया जिसमें रेप्टाइल्स आते हैं, then जिसमें बर्ड्स आते हैं, एव्स हो गया, एंड then finally जिसमें मैमल्स आते हैं, मैमेलिया हो गया, है ना। ये हमारी वो रहती हैं क्लासेस रहती हैं। तो एम्फीबिया जो है, अच्छा पाइसिस सुपर क्लासेस में फर्दर दो क्लासें और रहती हैं, ठीक है। सो, ये एम्फीबिया क्लास का मेंबर है और किंगडम है हमारा एनिमेलिया। बेसिक सी इंफॉर्मेशन है, ये अपने को याद होनी चाहिए। यहाँ से neet में क्वेश्चन उठ के आ जाएगा, ये आप लोगों को लर्न होना चाहिए ये वाला पोर्शन। अगली बात जो हम लोग करेंगे, हैबिटाट, frog कहाँ पे रहता है, then कुछ जनरल फीचर्स frog के और frog की मॉर्फोलॉजी, उसकी बॉडी की बेसिक फीचर्स क्या हैं। नेक्स्ट टॉपिक, बेसिकली frog में आपके सात टॉपिक्स हैं। पहला है जनरल फीचर्स और मॉर्फोलॉजी जो मैंने शुरू कर देना है, दूसरा है डाइजेस्टिव सिस्टम, तीसरा है रेस्पिरेटरी सिस्टम, चौथा है ये vascular system, vascular blood vascular system, then है एक्सक्रीटरी सिस्टम, then आपका न्यूरल कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन वाला सिस्टम, एंड then सातवां है रेस्पिरेटरी सिस्टम। बिल्कुल आपने एग्जैक्टली उतना उतना ही करना है जितना आपको एनसीईआरटी में दिया हुआ है, एक शब्द आप लोगों को एक्स्ट्रा नहीं करना है। पहले ही frog ऊपर से आया हुआ टॉपिक है, आ, बहुत ज्यादा चांसेस है कि इससे इजी क्वेश्चन आएगा। इजी क्वेश्चन का मतलब सीधा सा ये है मेरा, जो एनसीईआरटी में है उससे आएगा, ठीक है। एनसीईआरटी में से लाइन बाय लाइन मैंने क्वेश्चन बना दिए, पचास पचपन क्वेश्चन बन गए थे frog के। कुछ मैं आपको आज प्रैक्टिस करा दूंगी, कुछ मैं आपको अपने टेलीग्राम पे दे दूंगी। टेलीग्राम है मेरा ritu rattewal biology, ऑलरेडी उस पर एक लाख बारह तेरह हज़ार के आसपास का बच्चा है। आपने वहां पे ज्वाइन कर जाना है और आपने वहां से जो बचे हुए रेस्ट ऑफ the question जो हम क्लास में नहीं डिस्कस करेंगे आपको वहां पे मिल जाएंगे, ठीक है जी। सो, हमारा टारगेट ये होना चाहिए कि line by line N C E R T learn होनी चाहिए और कुछ नहीं कि मैम ये एक्स्ट्रा तो नहीं आ जाएगा। अब जैसे frog का ब्रेन है, बताया हुआ है सिंपल, फोर ब्रेन है, मिड ब्रेन है, हाइंड ब्रेन है। फोर ब्रेन में ये पार्ट्स है, मिड में ये और हाइंड में ये। कुछ भी डिटेल नहीं बताई हुई कि फोर ब्रेन ऐसा करता है, मिड कैसे, तो हमने भी नहीं पढ़ना है, हमने रट्टा मारना है कि भैया फोर ब्रेन में ये है, मिड में ये ये है, कुछ नहीं उसके डायग्राम बना बना के सजा सजा के देखने, हमने कुछ नहीं करना ऐसा। एंडोक्राइन ग्लैंड्स अच्छा ठीक है, पिट्यूटरी होता है, थायराइड होता है, एड्रीनल्स होता है, गोनेड्स होता है, नाम याद करने, कुछ नहीं करना किससे क्या रिलीज हो रहा है। नहीं दिया एनसीईआरटी में तो नहीं करेंगे भैया, जो डिटेल में दिया हुआ है, frog का हार्ट डिटेल में दिया हुआ है तो आपने वो हार्ट डिटेल में पढ़ लेना है। frog का रिप्रोडक्टिव सिस्टम डिटेल में दिया तो आपने वो रिप्रोडक्टिव सिस्टम डिटेल में कर लेना है। मॉर्फोलॉजी डिटेल में दिया, मॉर्फोलॉजी डिटेल में करो। जो डिटेल में नहीं दिया है वो नहीं करेंगे। आवाज सही आ रही है? <clears throat> चलो बढ़िया है, ऑडियो वीडियो सब बढ़िया आ रही है, आगे चलो। सो, सात टॉपिक्स में से पहला टॉपिक मैं तुम लोगों के साथ शुरू कर रही हूँ, जनरल फीचर्स एंड मॉर्फोलॉजी का। पहली बात जो जनरल फीचर्स में दी हुई है कि frog का हैबिटेट का है, कहाँ रहता है। frog बेटा वैसे तो लैंड पे रहता है, ठीक है, ग्रास में घूमता है, ठीक है, पत्थरों के बीच में घूमता है। और इसमें एक क्वालिटी होती है कि ये जिस भी इन्वायरमेंट में घूमता है ना उसके हिसाब से कलर चेंज कर लेता है। जैसे कि पत्थरों का कलर ग्रे सा होता है तो ग्रेइश हो जाता है पत्थरों में जाके, ठीक है, घास का कलर ग्रीन होता है तो ग्रीनिश हो जाता है। ऐसे कलर चेंज कर पाता है और ये लैंड पे रहता है। लेकिन जब इसको बच्चे पैदा करने होते हैं तो ये जाता है पॉन्ड्स के अंदर, पॉन्ड्स के अंदर, रिवर्स के अंदर। रिवर्स में तेज बहाव हो तो नहीं, अगर हल्का बहाव हो तो चला जाता है। वहां पे ये बच्चे पैदा करता है, तो ये फ्रेश वाटर में भी रहता है। और ऐसा नहीं कि बस बच्चे पैदा कर लेगा तो ये अंदर नहीं जाएगा, इसको सांस नहीं आएगा, ये पानी के अंदर बहुत ईजिली सांस ले सकता है। इसकी जो स्किन है वो गैसेस के लिए परमिएबल रहता है, बहुत पतला स्किन रहता है उसका और म्यूकस से लिप्त स्किन रहता है इसका, तो स्किन से बहुत ईजिली गैशियस एक्सचेंज हो जाता है इसको। तो पानी के अंदर ये स्किन से सांस ले लेता है। तो ये पानी के अंदर जाता है रिप्रोडक्शन करने। रिप्रोडक्शन करने मतलब बारिशों के सीजन में इसकी टर टर भी आपको बहुत ज़्यादा सुनाई दे जाएगी। साउंड क्यों सुनाई देती है इसकी? मेल जो है वो फीमेल को अट्रैक्ट कर रहा होता है साउंड से। फीमेल भी साउंड प्रोड्यूस करती है, वो बहुत कम लेवल की साउंड प्रोड्यूस करती है। मेल बहुत ज़्यादा लेवल का साउंड प्रोड्यूस करता है। क्यों? मेल के यहाँ पे वोकल सैक्स करके स्ट्रक्चर्स होते हैं, वोकल सैक्स करके स्ट्रक्चर होते हैं। तुमने देखा है frog जब ऐसे ऐसे करता है तो यहाँ पे कुछ फूलता है ना उसके, जैसे कुछ फूल गया है यहाँ पे, तो वो क्या फूलता है? वो उसके वोकल सैक्स फूलते हैं। यहाँ पे आप ये देख पा रहे हो, ये यहाँ पे यहाँ पे ये स्ट्रक्चर जो है ये वोकल सैक्स हैं। तो जो वोकल सैक्स हैं ये सिर्फ मेल के पास रहेगा, ठीक है, तो उससे लाउड साउंड ये प्रोड्यूस करता है। तो ये प्रोड्यूस कब करेगा? बारिश के मौसम में, जब इसके ब्रीडिंग का टाइम होगा तो ये फीमेल को अट्रैक्ट करेगा। तो जब फीमेल अट्रैक्ट हो जाएगी तो मेल और फीमेल जाएंगे पानी के नीचे। कभी भी सी में नहीं मिलता frog, फ्रेश वाटर में मिलता है, पॉन्ड्स में, लेक्स में, ठीक है। तो मेल और फीमेल जो है वहां पे कॉपुलेशन करेंगे। मान लो ये है फीमेल frog ठीक है, this is the female and इससे कॉपुलेट करेगा से मेल frog. ये मेल frog है, ये मेल frog है, इनकी होगी मेटिंग या कॉपुलेशन पानी के अंदर, बिलो वाटर रहेगी इनकी जो कॉपुलेशन है। अब ध्यान से सुनेंगे, एक और चीज जो फीमेल और मेल को डिस्टिंग्विश करती है, एक तो मैंने आपको बता दिया कि यहाँ पे इसके पास वोकल सैक्स रहेंगे, यहाँ पे नीचे की साइड फीमेल के पास वोकल सैक्स नहीं रहेंगे क्योंकि इसको आवाज़ निकालने की जरूरत नहीं है, निकालती है बहुत लो दर्जे की आवाज़ निकालती है। दूसरी बात, फीमेल को प्रॉपरली होल्ड करने के लिए इसकी ये जो ये फोर आर्म है, ये हाइंड लिम्ब है, ये फोर फोर लिम्ब है, है ना। फोर लिम्ब में इसके ऐसे चार उंगलियां होती है, एक दो तीन चार। तो इसके फोर आर्म की जो पहली उंगली है ना, इंडेक्स फिंगर है ना, उसके नीचे यहाँ पे ऐसे स्वेल कर जाता है, ऐसे स्वेलिंग आ जाती है, इसको बोलते हैं नूपचियल पैड। ये इसको होल्ड करने के लिए होता है क्योंकि frog की स्किन बहुत स्लिपरी होती है, क्योंकि म्यूकस रहता है। क्योंकि म्यूकस क्यों रहता है, देखो पानी के अंदर तो वैसे स्किन गीली है, तो वहां तो रेस्पिरेशन, अगर स्किन से रेस्पिरेशन करनी कोई दिक्कत नहीं है। मान लो लैंड पे भी है, लैंड पे भी frog स्किन से रेस्पिरेशन करता है, तो क्या है, स्किन का गीला होना जरूरी है, तो म्यूकस की एक लेयर रहती है frog की स्किन पे, तो ऊपर लैंड के ऊपर भी इजीली वो स्किन से रेस्पिरेशन कर लेता है, हालांकि लैंड के ऊपर वो लंग्स से भी रेस्पिरेशन करता है, ठीक है। सो, यहाँ पे इसके एक रफ सा पैच रहता है, ये इंडेक्स फिंगर है इसकी, इंडेक्स फिंगर के अंदर यहाँ पे एक रफ सा पैच रहता है जिसको बोलते हैं न्यूप्चियल पैड, जिससे कि ये फीमेल को होल्ड करता है, दोनों साइड पर रहेगा इसके, जैसे ये ये चार हैं, यहाँ पे यहाँ पे न्यूप्चियल पैड रहेगा, इधर भी इधर भी, तो ये फीमेल को ऐसे होल्ड कर पाता है। सो, दो सो मेल एंड फीमेल में आपको सेक्सुअल डाइमॉर्फिज्म देखने को मिलेगा। सेक्सुअल डाइमॉर्फिज्म क्या होती है? There is a term in N C E R T, sexual dimorphism. इसका मीनिंग क्या है? Difference in morphology of male and female of a species, female of a species, ठीक है। अब जैसे मेल्स और फीमेल्स, ह्यूमंस के भी सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म वहाँ पे हमें हम लोगों को नजर आता है। फीमेल्स के पास जो ब्रेस्ट होती है वो वेल डेवलप्ड होती है, मेल्स के पास नहीं रहता है। एंड then और भी बहुत सारे डिफरेंसेस है। मेल्स का जो मस्कुलेचर होता है वो ज़्यादा वाइड रहता है और स्ट्रॉन्गर रहता है, फीमेल्स का मस्कुलेचर जनरली पेटीट रहता है, ठीक है।
Lot of then males का बियर्ड आता है, then males का जो है uh, मूछ आता है जो कि फीमेल्स में नहीं आता। ये सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म है अगर ह्यूमंस की बात करें। सो, अगर फ्रॉग्स की बात करें तो दो चीज़ें हैं, एक तो इनके वोकल सैक्स रहते हैं और दूसरा इनका यहाँ पे इंडेक्स फिंगर के नीचे यहाँ पे न्यूप्चल पैड रहता है मेल्स में। दोनों चीज़ें मेल्स में रहती हैं, फीमेल्स में नहीं रहती। अब इनकी मेटिंग कैसे कैसे होगी? मेल के पास ना पीनस नहीं रहता, तो मेल क्या करेगा, अपना जो स्पर्म है वो पानी में ही रिलीज कर देगा, ठीक है। एंड फीमेल भी अपना जो एग है या ओवा है पानी में ही रिलीज कर देगी, ठीक है। कितना ओवा रिलीज करेगी फीमेल एक बार में? पच्चीस सौ से तीन हज़ार ओवा। अब आप सोच सकते हैं कि मैम इतने ज़्यादा मेंढक अगर बन जाएंगे तो इतने मेंढक तो दुनिया में नहीं समा पाएंगे। बेटा इनकी होती है एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन। एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन का मतलब है कि फर्टिलाइजेशन फीमेल की बॉडी में नहीं हो रही, उससे बाहर हो रही है, वाटर में फर्टिलाइजेशन हो रही है, वाटर के अंदर फर्टिलाइजेशन हो रही है, तो इसको हम एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन कह देंगे। एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन का मतलब है फीमेल की बॉडी से बाहर फर्टिलाइजेशन हो रही है। तो यहाँ पे मेल गैमीट आके इससे मिल गया और यहाँ पे बन गया आपका जाइगोट। अब ये जाइगोट बेटा पानी में ही तो तैर रहे हैं, अब ये फर्दर आगे डेवलप होंगे, फीमेल तो इसको नहीं प्रोटेक्ट कर रही, अगर फीमेल की बॉडी में होता तो प्रोटेक्शन होती, लेकिन यहाँ तो ये बाहर ही तैर रहा है, मेल इसको प्रोटेक्ट नहीं कर रहा, तो इसको तो मछलियाँ खा जाती हैं, इसका ये जो फर्टिलाइज्ड एग है इनको मछलियाँ खा जाती हैं, तो बचता ही बहुत कम है। सो, इसलिए ये इतने ज़्यादा नंबर में प्रोड्यूस होता है कि चलो बहुत सारा खा भी ले, कुछ तो बचे, सौ दो सौ पचास कुछ तो बचे हमारा बच्चा, ठीक है, इसलिए इतने ज़्यादा जो है वो प्रोड्यूस करती है। और ये आपने या ये मैं सारी बातें जो इसमें बता रही हूँ, सारा का सारा आपको अलग अलग टॉपिक्स में पढ़ने को मिलेगा एनसीईआरटी में। ये फर्टिलाइजेशन का टॉपिक है, ठीक है, ये रिप्रोडक्शन का टॉपिक है, तो मैं अभी पढ़ा दे रही हूँ क्योंकि स्टोरी के साथ जा रहा है, अभी पढ़ लोगे तो आपको अगले जब मैं रिप्रोडक्शन का टॉपिक पढ़ाऊंगी तो कम आपको टाइम और एनर्जी लगाना पड़ेगा, ठीक है। कितना ओवा है, एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन है, सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म है, न्यूप्चियल पैड है, ये सब कुछ आपकी एनसीईआरटी में दिया हुआ है, आपने ध्यान से सुननी है मेरी बातें यहाँ पे, ठीक है जी। हाँ जी, तो फिर क्या होगा, जो जाइगोट बच जाएंगे उनसे निकलेंगे टैडपोल, लार्वा ऑफ frog निकलेगा जिसको हम बोलते हैं टैडपोल, ठीक है। ये पानी में ही रहता है, ठीक है, ये लैंड पे नहीं जा सकता। फिर ये धीरे धीरे डेवलप होके इसका होगा मेटामॉर्फोसिस। जब लार्वल स्टेज से एडल्ट एडल्ट ऑर्गेनिज्म बनता है, इस केस में एडल्ट frog बनेगा, तो इस प्रोसेस को बोलते हैं मेटामॉर्फोसिस।
मेटामॉर्फोसिस क्या है? Basically development of larva into adult. Larva से एडल्ट में डेवलप होना ही मेटामॉर्फोसिस है। अब आपने इसको कंफ्यूज नहीं करना है मेटाजेनेसिस से, ठीक है, मेटास्टैसिस से, ठीक है। मेटाजेनेसिस आप एनिमल किंगडम में टर्म पढ़ते हो, जो अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन होता है नाइडेरिया में। मेटास्टैसिस आप कैंसर में टर्म पढ़ते हो, जो कैंसर के फैलने को जो टर्म कही जाती है मेटास्टैसिस, ठीक है। Then metamorphosis, ये बिल्कुल एक अलग टर्म है। क्या टर्म है? लार्वा से एडल्ट बनने का सफर। देखो यहाँ पे उल्टा लिखा हो तो आपने डरना नहीं कि इधर तो मैम ने इधर से इधर लिख दिया, बात वही है। यहाँ पे मैंने लार्वा इस साइड लिखा है इसलिए एरो इस साइड है, यहाँ मैंने लार्वा इस साइड लिख दिया तो मैंने एरो इस साइड बना दिया, बात तो एक ही है। फिर यहाँ पे होगा मेटामॉर्फोसिस, तब जाके एडल्ट frog बनेगा। एडल्ट frog के पास लंग्स आ जाएंगे, लंग्स की वजह से वो इजीली जो है धरती पे सर्वाइव कर, कर पाएगा। हालांकि जो एडल्ट frog है उसको स्किन से भी रेस्पायर करता है, पर मेजर जो रेस्पिरेशन है धरती पे वो लंग्स से आती है। टैडपोल के पास कोई लंग्स नहीं होते, टैडपोल्स के पास इनफैक्ट गिल्स होते हैं सांस लेने के, ठीक है। फिर वही साइकिल दोबारा से। ये आपको बेसिक्स पता चल गए बहुत सारे frog के इसी स्लाइड के अंदर। की फीचर्स क्या होते हैं frog के? क्या आप मेरे साथ बने हुए हैं? क्या आपको बातें समझ में आती हैं? अगर बातें समझ में आती हैं तो जरा मैसेज करके बता दिया करो। सेशन को लाइक कर दो ताकि मेरा सेशन और बच्चों तक भी पहुंच सके, इस हमारी कंट्री के कोने कोने तक फैल सके। और अगर आपको सेशन पूरा समझ में आ जाए और अगर आपको लगता है कि frog आपको हंड्रेड परसेंट लर्न हो गया है तो प्लीज़ आप कमेंट करके भी एक बार लिख देना कि मैम समझ में आ गया, और अगर क्वेश्चंस बन जाए तो ज़रूर बता देना। चलिए शुरू करते हैं। की फीचर्स में तीन फीचर्स एनसीईआरटी में आपके दिए हुए हैं। पहला फीचर है कि भैया frog कोल्ड ब्लडेड है, मतलब नो रेगुलेटेड इंटरनल टेम्परेचर। जैसे कि ह्यूमंस का इंटरनल रेगुलेटेड टेम्परेचर है सैंतीस डिग्री सेल्सियस। हम चाहे धूप में हो चाहे हम आइस में हो, हमारा बॉडी टेम्परेचर हमेशा सैंतीस डिग्री सेल्सियस ही रहेगा। frog का नहीं रहेगा। frog अगर ठंडे पानी में है तो उसका बॉडी पूरा अंदर तक, उसका ब्लड पूरा ठंडा हो जाएगा। अगर frog बहुत गर्म एरिया में जाएगा तो उसका पूरा ब्लड अंदर पूरा गर्म हो जाएगा। इसीलिए इसका एम्फीबियंस का लिमिटेड डिस्ट्रीब्यूशन रहता है दुनिया में। लिमिटेड डिस्ट्रीब्यूशन कुछ ही जगहों पे पाए जाते हैं, क्योंकि बहुत एक्सट्रीम कंडीशंस पोइकिलोथर्म्स के लिए पॉसिबल ही नहीं है जीना।
पोइकिलोथर्म्स बहुत एक्सट्रीम ऑफ कंडीशंस में नहीं जा सकते क्योंकि उनका तो एंजाइम खराब हो जाएगा, बहुत हीट में चले गए, ठीक है, सहारा डेजर्ट में चले गए, लो जी पर fifty degree sixty degree temperature जा रहा है वहाँ पे, अंदर से सब खराब हो गया, ठीक है, या बहुत कोल्ड में चले गए, अलास्का में चले गए, तो नहीं चलेगा उनको, तो वो एक लिमिटेड जोन में ही रहते हैं। ये होता है पोइकिलोथर्मिक का मतलब। Then they change colour to match the environment, वो अपने आप को कैमोफ्लाज करते हैं। अब देखो दो चीजें हैं यहाँ पे। कैमोफ्लाज का मतलब होता है बेसिकली, अगर इंग्लिश मीनिंग देखा जाए इसका, it is to hide and या मिक्स इन the surrounding. देखो एनसीईआरटी की लाइन मुझे बहुत सही नहीं लगती, ठीक है, कि वो कामोफ्लाज और मिमिक्री दोनों करते हैं, मुझे ये line, I don't like this line, but क्योंकि हमें लर्न करनी है और समझनी है तो हमें समझना चाहिए, ठीक है। टू हाइड और मिक्स इन the surrounding, तो फ्रॉग्स अपने आप को कामोफ्लाज करते हैं जहां पे भी वो रहते हैं। अगर वो पत्थर में हैं, स्टोन्स में हैं, तो वो अपने आप को स्टोन्स के कलर का करके कामोफ्लाज कर लेंगे, छुपा लेंगे। अगर वो हरे घास में है, ग्रास में है, तो वो अपने आप को ग्रीनिश कलर करके छुपा लेंगे, ठीक है। तो वो अपने आप को कामोफ्लाज करते हैं। लेकिन एक टर्म भी दी हुई है एनसीईआरटी में, मिमिक्री, कि वो मिमिक्री भी करते हैं। मिमिक्री क्या होता है? To copy another species, to copy another species colour और बॉडी फॉर्म। किसी और स्पीशीज का कलर या बॉडी फॉर्म को कॉपी करना नेचर में मिमिक्री कहलाई जाती है। तो mimicry is not a very good word for to use for frog, ठीक है, बट यहाँ हम इसको इस तरीके से समझ सकते हैं, क्योंकि समझना तो है ही है। देखो एनसीईआरटी में दिया है तो मतलब समझना ही है कि ये मान लो ग्रास एक और स्पीशी तो है, इसको कॉपी कर रहा है ना, ये इसका कलर कॉपी कर रहा है, तो इसलिए मिमिक कर रहा है ग्रास के कलर को, और मिमिक करने की वजह से ये अपने आप को कॉमोफ्लाज करने में सक्सेसफुल हो रहा है। कॉमोफ्लाज करने मतलब छुपाने में सक्सेसफुल हो रहा है। वैसे अगर आपको मैं बताऊं, इकोलॉजी में जब हम बात करते हैं तो मिमिक्री और कॉमोफ्लाज बिल्कुल ही दो अलग टर्म्स पढ़ते हैं हम लोग। कॉमोफ्लाज कहते हैं जब आप अपने इन्वायरमेंट के साथ अपने इन्वायरमेंट को कॉपी कर रहे हो उसको कॉमोफ्लाज कहते हैं। अगर आप किसी और स्पीशी को कॉपी कर रहे हो, जैसे मान लो एक बटरफ्लाई दूसरी बटरफ्लाई को कॉपी कर रही है, तो उसको मिमिक्री कहते हैं। लेकिन यहाँ दोनों टर्म्स इन्होंने मिक्स कर दी हुई है एनसीईआरटी में, तो हमको अपनी एक्सप्लेनेशन भी उसी तरीके से रखनी पड़ेगी ताकि हमें याद रह सके। तो हम कॉमोफ्लाज को यहाँ पे लेंगे कि भैया ये अपने इन्वायरमेंट में छुप जा रहा है तो इसलिए कॉमोफ्लाज कर रहा है, ठीक है। एनिमीज से बचने के लिए छुप क्यों रहा है? एनिमीज से बचने के लिए, एनिमीज से बचने के लिए, then pray को पकड़ने के लिए चुपचाप से छुप जा रहा है, कॉमोफ्लाज कर रहा है अपने आप को। कैसे कॉमोफ्लाज कर रहा है? With the help of mimicry, क्योंकि ये अपने आसपास के मान लो जो भी प्लांट स्पीशीज है उनको मिमिक कर रहा है, तो वो अपना कलर चेंज कर ले रहा है। ठीक है, ये आपको एक्सप्लेनेशन चाहे अच्छी लगी हो चाहे ना लगी हो, क्या हुआ, सही है, आपको चाहे एक्सप्लेनेशन बढ़िया लगी है चाहे नहीं लगी है, अपनी कॉपी में ये ज़रूर लिख लो। और कॉपी में लिखने की ज़रूरत नहीं है, मैं अपने हैंड रिटन नोट्स जो हैं frog के वो आप लोगों को मैं टेलीग्राम पे पोस्ट करा दूंगी। टेलीग्राम है ritu rattewal ऑफिशियल, इस टेलीग्राम को दिमाग में बांध लो, गांठ बांध लो इस टेलीग्राम की, ritu rattewal ऑफिशियल, यहीं पे मेरे सारे नोट्स मिलते हैं। ठीक है, आगे जाके जब मेरी ऐप पब्लिश हो जाएगी तो मैं उस ऐप में भी अपने नोट्स डाल दूंगी, प्लस जो मेरे एनसीईआरटी के हैंडमेड क्वेश्चन है वो भी मैं अपनी ऐप में डाल दूंगी, पर अभी टेलीग्राम में डल रहा है सब कुछ, ritu rattewal ऑफिशियल में डल रहा है, तो आपको वहां से मिल जाएगा मेरा हैंड रिटन नोट्स इसका। ठीक है, तो ये टर्म दोनों याद रख लो, कैमोफ्लाज एंड मिमिक्री। आगे चलो, frog को ना ज्यादा गर्मी पसंद है, ज्यादा गर्मी होगा में सो जाएगा, ना इसे ज़्यादा ठंड पसंद है। तुम समझ रहे हो इसका बॉडी टेम्परेचर पे तो कोई कंट्रोल है नहीं, तो अगर ये ऐसे घूमेगा ज़्यादा गर्मी में तो बॉडी गर्म हो जाएगी ज़्यादा, ठीक है, ज़्यादा ठंड में घूमेगा बॉडी बिल्कुल ठंडी हो जाएगी। तो ज़्यादा गर्मी और ज़्यादा ठंड में ये क्या करता है, ऐसे बरोज में जाके, पानी के नीचे ऐसे बरोज में जाके यहाँ सो जा रहा है आराम से। ये कह रहा है कि मुझे ना जगाओ, <laughs> पता नहीं क्या बना है बट ये ऐसे सो रहा है आराम से। ठीक है, ज़्यादा कैसे लिखते हैं, ज़्यादा सर्दी में सो जाएगा। अब क्वेश्चन क्या आता है, समर स्लीप को एस्टिवेशन कहते हैं, विंटर स्लीप को हाइबरनेशन कहते हैं। हाइबरनेशन तो सबको याद है क्योंकि हमें बचपन से पढ़ाते रहे हैं कि जो बियर होता है, पोलर बियर होता है, वो हाइबरनेशन करता है सर्दी में। एस्टिवेशन उसका जो हाइबरनेशन नहीं है वो एस्टिवेशन है, वो समर स्लीप है। frog दोनों ही करेगा, इतना आलसी है, सिर्फ स्प्रिंग में मेटिंग करने के लिए उठेगा, गर्मी में सो जाएगा, सर्दी में सो जाएगा, ऐसे बरोज में छुप छुप के सो जाएगा। जनरल मॉर्फोलॉजी पे आ जाओ। इसकी स्किन देख रहे हो आप कैसे चिकनी चिकनी नजर आ रही है, स्मूथ एंड स्लिपरी रहती है क्योंकि इसमें म्यूकस प्रोड्यूस होता है कॉन्टिन्यूसली इसकी स्किन पे। क्यों? क्योंकि आपके ऑक्सीजन को अंदर जाना है इसके थ्रू और यहाँ से सी ओ टू को बाहर निकलना है। स्किन से रेस्पिरेशन का एक टर्म है जो कि neet में आ सकता है, क्यूटेनियस रेस्पिरेशन। ये पल्ले बांध लो, क्यूटेनियस रेस्पिरेशन।
दो तीन टर्म्स पल्ले बांध लो। लंग्स की रेस्पिरेशन को कहते हैं पल्मोनरी रेस्पिरेशन, गिल्स की रेस्पिरेशन को कहते हैं ब्रेंकियल रेस्पिरेशन, स्किन की रेस्पिरेशन को कहते हैं क्यूटेनियस रेस्पिरेशन। तो ये क्यूटेनियस रेस्पिरेशन करने के लिए इसकी स्किन हमेशा मॉइस्ट होनी चाहिए, स्लिपरी है, बिल्कुल स्लिपरी, ऐसे चिकनी चिकनी स्किन है इसकी। कलर आप देख रहे हो इसका ग्रीनिश ऑलिव कलर रहता है, वैसे पैचेस रहते हैं, धब्बे धब्बे रहते हैं। नीचे वाली स्किन जो है लाइट कलर की रहती है, येलोइश रहती है, आपको व्हाइटिश दिख रही है, नीचे जाके वो येलोइश भी हो जाएगी, ठीक है जी। Dark olive on dorsal side, pale yellow on ventral side. Dorsal मतलब जो ऊपर धूप वाला जो साइड है, वेंट्रल मतलब जो नीचे वाला साइड है। एब्जॉर्ब्स वाटर थ्रू स्किन, ना सिर्फ ये एयर एब्जॉर्ब करता है, ये वाटर भी एब्जॉर्ब करता है स्किन से। बताओ ना, ये सिर्फ ऑक्सीजन एब्जॉर्ब करता है, वाटर भी एब्जॉर्ब करता है। पानी पीता नहीं है ये, पानी में रहता है पर पानी नहीं पीता, ये पानी हमेशा स्किन से ही एब्जॉर्ब करेगा। ये भी आपने रट लेना है, neet में आ सकता है, ठीक है जी। अब अगर हम बेसिक इसकी बॉडी की बात करें तो देखो सिंपल सी बात है, एक होता है इसका हेड, ऐसे हेड में एंड में इसका माउथ होता है, यहाँ पे ये टर्मिनल माउथ, यहाँ पे होती है इसकी दो ऐसे मोटी मोटी आंखें, ठीक है। यहाँ इसके नाक का छेद होता है जिसको हम बोलते हैं नॉस्ट्रल्स या external nares, external nostrils, external, हाँ स्पेलिंग, कुड़िए नी मेरे दिल विच बस जा, एक्सटर्नल नेयर्स भी बोलते हैं इसको हम, ठीक है। यहाँ पे दो छेद रहते हैं, टर्मिनल माउथ रहता है, यहाँ पे आंखें रहती हैं इसकी ऐसे बल्जिंग आईज, इनको बोलेंगे बल्जिंग, बल्जिंग मतलब बाहर निकली हुई आईज, ठीक है। यहाँ इनके निक्टिटेटिंग मेम्ब्रेन भी रहता है, आईलिड्स भी रहेंगे ऐसे, और यहाँ पे इनके निक्टिटेटिंग मेम्ब्रेन भी रहेगी। निक्टिटेटिंग मेम्ब्रेन जब ये पानी में जाते हैं तो ये आंख कैसे खोलेंगे, तो निक्टिटेटिंग मेम्ब्रेन इनकी आईज बॉल को ऐसे कवर कर लेगी और ये आराम से देख पाएंगे पानी के अंदर। तो यहाँ पे तो यूज नहीं हो रही निक्टिटेटिंग मेम्ब्रेन, साइड में पड़ी है, यहाँ पे लिख देती हूँ निक्टिटेटिंग मेम्ब्रेन, ठीक है। ऐसे लैंड पे यूज नहीं होएगी, वो सिर्फ पानी के अंदर यूज होएगी। अब यहाँ से थोड़ा सा ये ऐसे आ, ऐसे आया और ये ऐसे इसकी बॉडी बन गई, ठीक है। यहाँ से ये ऐसे आया और ये इसके फोर लिम्ब बन गया, ये इसका क्या है, फोर लिम्ब, ठीक है। फोर लिम्ब में इसके आगे ऐसे चार उंगलियां रहती हैं, फाइव डिजिट्स रहते हैं।
फाइव डिजिट्स रहते हैं ऐसे, सॉरी आ फोर यार, फाइव क्यों लिख रही हूँ मैं, फोर बोल रही हूँ, फाइव लिख रही हूँ, हाँ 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 फोर डिजिट्स रहते हैं, ठीक है। और यहाँ से पीछे जाके इसका ऐसे करके बहुत बड़ी बड़ी इसकी हाइंड लिम्स रहती हैं, ठीक है। जो हाइंड लिम्स होती हैं बिगर होती हैं, वो स्ट्रॉन्गर भी होती हैं, हाइंड लिम्स रहती हैं। इसमें जो होता है पांच उंगलियां रहती हैं ऐसे ऐसे, एक तो बहुत ही बड़ी होती है ऐसे करके, और ऐसे पांच रहती है, ठीक है, फाइव डिजिट्स। तो इसके डिजिट्स में फर्क है, जैसे अपने डिजिट में फर्क नहीं है ना, अपने पांच हाथों में पांच पैरों में, इसके हाथों में चार रहता है और पीछे पाँव में जो है वो पांच रहता है। और यहाँ पे पीछे वाले में फीट में, इसको फीट बोल देंगे, पैर बोल देंगे, फीट में इसके यहाँ पे वेब्स रहेगा ताकि इसको तैरने में हेल्प हो जाए, ठीक है। इसको मैं बोल दूंगी webbed feet, webbed feet N C E R T में लिखा हुआ है, ठीक है। आ इसके बाजू हाथों में नहीं बोला कि वेब्ड होता है, पैरों में वेब्ड होता है। तो हाथों में क्या रहता है, अगर ये मेल frog है तो यहाँ पे वो न्यूप्चुअल पैड रहता है, इंडेक्स फिंगर के नीचे नुप्चुअल पैड रहता है। ये बेसिक सा स्ट्रक्चर। अब तुम देख रहे हो कि कोई टेल नहीं है यहाँ पे, नो टेल, ठीक है। इस पार्ट को ट्रंक बोल देते हैं, जो पीछे वाली बॉडी होती है, इसको हेड बोलेंगे, तो हेड और ट्रंक ही है इसकी बॉडी में, ठीक है। टेल नहीं है, नो नेक, कोई नेक नहीं है, कोई टेल नहीं है, ठीक है। यहाँ पे इसके ऐसे करके आपको ऐसे छेद सा नजर वो नजर आएगा, एक, एक ऐसे मेम्ब्रेन सी नजर आएगी। ये बेसिकली टिम्पैनम है। अब जैसे हमारा भी टिम्पैनम होता है, ईयर ड्रम होता है, लेकिन वो अंदर छुपा हुआ है। हमारा ईयर ड्रम दिखता नहीं है क्योंकि हमारे ईयर ड्रम के बाहर ये लगा हुआ है जिसको हम एक्सटर्नल ईयर बोलते हैं। frog का एक्सटर्नल ईयर नहीं होता, सिर्फ अंदर ईयर ड्रम होता है और फिर इंटरनल ईयर रहता है। So no external ear. अब ऐसे frog के ऐसे तो है नहीं यहाँ पे कि पिन्ना बने हुए हैं, तो नो एक्सटर्नल ईयर रहेगा। ये बेसिक सी बॉडी है उसकी कि body is divided into two parts, head and trunk, no neck no tail. Fore limbs में चार उंगलियां रहेंगी जिसमें इंडेक्स फिंगर में न्यूचुअल पैड रहेगा। हाइंड लिम्स में पांच उंगलियां रहेंगी जिसमें कि वेब्ड रहेंगी, जो कि हाइंड लिम्स बड़े और ज्यादा तगड़े रहेंगे, ठीक है। Then और क्या है, दो एक्सटर्नल नेयर्स रहेंगे, दो बल्जिंग आईज रहेंगी जिनमें निक्टिटेटिंग मेम्ब्रेन भी रहेगी, एंड then दो टिम्पैनम रहेंगे, टर्मिनल माउथ रहेगा। ये बेसिक सी इसकी मॉर्फोलॉजी हो गई। वही चीजें हैं जो मैंने आपको कही हैं, वही लिखी हुई हैं आपको याद कराने के लिए। और यहाँ पे वो प्रॉपरली, ये देखो यहाँ पे आपको टिम्पैनम देखने के लिए बहुत प्यार से मिल जाएगा, ठीक है जी। आ, ये सारी बातें हो गई हैं। पिछले वाली ये सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म रहता है, ये सारी बातें हो चुकी हैं। यहाँ पे आपको फिर से न्यूप्चल पैड बहुत प्यार से देखने के लिए मिल रहा है। This is nuptial pad, ठीक है, आ, ये एनसीईआरटी का डायग्राम है, सबसे इंपॉर्टेंट डायग्राम यही है आपके लिए। यहाँ पे आप देख सकते हैं हेड, ट्रंक, बल्जिंग आईज, ये टिम्पैनम, बेसिक सी बॉडी, फोर लिम्ब में तीन दिखाई दिए लेकिन एक छुपा हुआ है, इसकी चार उंगलियां हैं, ठीक है। हाइंड लिम्ब में पांच हैं और यहाँ पे वेब है, वेब्ड फीट है इसका। चलिए एनसीईआरटी पढ़ लेते हैं, क्वेश्चंस कर लेते हैं। Frog can live both on land and fresh water, never on salt water, ठीक है। Belongs to class Amphibia, phylum Chordata. Indian का जो frog है वो राना टिग्रीना है। They do not have constant body temperature, इसलिए इनको हम पोइकिलोथर्मिक भी कहते हैं, कोल्ड ब्लडेड भी कहते हैं। You might also notice कि ये in the also notice changes in colour of frog while they are in grasses और and on dry land. They have the ability to change the colour to hide them from enemies. Camouflage, ये छुपने के प्रोसेस को कैमोफ्लेज कहते हैं। छुपना मतलब camouflage. This protective coloration is called mimicry. ये कलर चेंज को हम मिमिक्री कहते हैं। मिमिक्री की वजह से वो अपने आप को कैमोफ्लेज कर पाते हैं एनवायरनमेंट में। You may also know that frogs are not seen during peak summer, क्योंकि एस्टिवेशन में चले जाते हैं और पीक विंटर में हाइबरनेशन में चले जाते हैं। During this period they take shelter in deep burrows to protect them from extreme heat and cold. This is known as summer sleep and winter sleep. Done done done. Morphology. Have you ever touched the skin of a frog? No. The skin is smooth and slippery due to presence of mucus. The skin is always maintained in a moist condition. Why? अगर कोई तुमसे पूछे रेस्पिरेशन के लिए। The colour dorsal side पे ऑलिव ग्रीन रहेगा, डार्क स्पॉट्स रहेंगे, वेंट्रल साइड पे लाइट यूनिफॉर्म पेल येलो रहेगा, कोई स्पॉट्स नहीं रहेंगे, ठीक है। वो कभी पानी नहीं पीता, स्किन से ही एब्जॉर्ब कर लेता है। बॉडी डिविजिबल है हेड और ट्रंक में, नेक और टेल एब्सेंट है, ठीक है। माउथ के ऊपर पेयर ऑफ नॉस्ट्रल्स हैं, आईज जो हैं वो बल्ज हैं और निक्टेटिंग मेम्ब्रेन के से कवर रहती हैं that protects them while in water. On either side of eyes there is a membranous tympanum जो कि साउंड्स रिसीव करता है। फोरलिम्ब और हाइंड लिम्ब हेल्प करते हैं स्विमिंग, वॉकिंग, लीपिंग और बरोइंग में। हाइंड लिम्ब जो है वो पांच डिजिट्स में एंड होते हैं और वो ज़्यादा बड़े भी होते हैं और मस्कुलर भी होते हैं। Then four limbs जिनमें सिर्फ फोर ही डिजिट्स रहते हैं, <laughs> नाम ही फोर लिम्ब है तो फोर ही डिजिट्स रहेंगे। फीट have webbed digits, देखो हाथों को नहीं बोला, सिर्फ फीट को बोला है कि वेब्ड डिजिट रहते हैं जो कि स्विमिंग में हेल्प करते हैं। फ्रॉग्स में सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म रहता है। मेल frog जो है वो फीमेल से डिस्टिंग्विश किया जा सकता है किससे? प्रेजेंस ऑफ वोकल सैक से एंड कॉपुलेटरी पैड, ठीक है, जिसको न्यूप्चुअल पैड भी बोलते हैं हम, on the first digit of fore limb which is absent in female frogs. Questions करेंगे, तुम्हारे आंसर्स का वेट है। चलिए, frog can live in या on land, ocean, sea water, all of these. Answer लिखेंगे जल्दी से ऑप्शन में। कुड़िए नी मेरे दिल विच वस जा कुड़िए नी।
Land. जो बच्चे ऑल ऑफ these में फंस चुके हैं, I am sorry for you, क्योंकि ओशियंस और सी वाटर में नहीं मिलता। Frog. Next questions, assertion reason का क्वेश्चन है। एजर्शन है frogs frog is cold blooded, ठीक है। Reason, frog take shelter in deep burrows to protect themselves from extreme heat and cold. इसका आंसर जरा आ, कोशिश करेंगे एजर्शन रीजन करने का। बीच में जब भी एजर्शन रीजन करनी है आपको हमेशा because लगा के देखना है बीच में, ऑलवेज पुट because और देखो कि सेंस बन रहा है क्या। Frog is cold blooded because frog take shelter in deep burrows to protect themselves from extreme heat and cold. ये तो कोई सेंस ही नहीं बना। Frog is cold blooded because it can not maintain its own body temperature. ये इसका रीजन है कि कोल्ड ब्लडेड क्यों कहते हैं हम frog को, ठीक है। ये भी ठीक है, ये भी ठीक है, लेकिन ये इसका रीजन नहीं है, ठीक है। ये भी ठीक है और ये भी ठीक है। जब रीजन नहीं होता, जब करेक्ट एक्सप्लेनेशन नहीं होता तो टू आंसर आता है बेटा, टू आंसर आता है बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन, फिर से एजर्शन रीजन का क्वेश्चन है। Frogs undergo hibernation, reason they take shelter in deep burrows to protect themselves from extreme heat. Because लगा के देखो, जल्दी से आंसर करेंगे। मेरा बैच बेटा आ रहा है, क्रैश कोर्स मेरा आने ही वाला है। जनवरी में मेरा क्रैश कोर्स शुरू हो जाएगा, जिसके लिए मैं अपनी ऐप लॉन्च कर रही हूँ। एक से दो दिन के अंदर वो ऐप आप लोगों की लॉन्च हो जाएगी। उसमें कंप्लीट क्रैश कोर्स रहेगा, कंप्लीट थ्योरी रहेगा, कंप्लीट क्वेश्चन प्रैक्टिस रहेगा, कंप्लीट एनसीईआरटी रीडिंग रहेगा। सारे मेरे हैंड रिटन नोट्स मिलेंगे वहां पे आपको, सारे मेरे क्वेश्चंस भी आपको उसी कोर्स में मिलेंगे। ये भी सही है, ये भी सही है, लेकिन ये इसका रीजन नहीं है। मैं तो एक्सट्रीम हीट की बात कर रही हूँ, तो एस्टिवेशन की बात हो रही है। ये भी सही है, ये भी सही है, लेकिन इसका रीजन नहीं है। दोनों में कोई कोरिलेशन नहीं है। एक हीट की बात है, हाइबरनेशन तो ठंड में होती है। करेक्ट एक्सप्लेनेशन नहीं है बेटा। ये भी सही है, ये भी सही है। थ्री कैसे हो सकता है? थ्री तो ये होता है जब रीजन गलत हो, रीजन गलत है ही नहीं, मतलब सेंटेंस तो गलत नहीं है ना, रीजन नहीं है उसका वो। जब सेंटेंस गलत ना हो लेकिन रीजन भी ना हो तो टू आंसर होता है। आगे चलेंगे। The skin of frog is, the skin of frog is coated with mucus. Muscus नहीं है, ये म्यूकस है। Olive green on ventral side, used by frog in absorption of carbon dioxide. All of the above are correct. ये वाले बच्चे फिर से फंस गए। Olive green on dorsal side, पीठ वाली साइड, वेंट्रल पे तो येलोइश होता है ना। सी ओ टू का एब्जॉर्प्शन नहीं करता ना, ऑक्सीजन का एब्जॉर्प्शन करता है। सिर्फ यही सही है, coated with mucus. Next question करके देखेंगे। Statement one, frog has no nictitating membrane. Second, frog has no tympanum. कौन सा सही है, कौन सा गलत है? स्टेटमेंट वन टू का क्वेश्चन जल्दी करेंगे।
गलत है, निक्टिटेटिंग मेम्ब्रेन होता है, टिम्पैनम होता है, दोनों ही गलत है। जब दोनों स्टेटमेंट्स गलत हो जाएं तो statement one and two are incorrect, ये वाला आप चूज करेंगे। इसी के साथ हमारा नहीं, लास्ट क्वेश्चन फिर से रह गया है। Female frogs have dash while male frogs don't. Female frogs के पास ऐसा क्या होता है जो मेल फ्रॉग्स के पास नहीं होता? फीमेल फ्रॉग्स के पास वोकल सैक्स होते हैं? नहीं होते, वो तो मेल के पास होते हैं। क्वेश्चन पढ़ो, female frog have dash, female frogs have vocal sacs, नहीं, गलत है। कॉपुलेटरी पैड भी मेल के पास ही होता है, सिर्फ ये होता है फीमेल के पास जो आपने अभी पढ़ा नहीं है, separate tubes for passage of ova and urine to cloaca. So आपको वैसे अगर नहीं भी पता था, ये तो पता ही नहीं होगा क्योंकि मैंने पढ़ाया नहीं है, लेकिन आपको वैसे तो पता चल रहा है ना कि ये दोनों मेल के लिए, सिर्फ ये ही पार्ट फीमेल को हो सकता है, ऑल ऑफ the above तो आंसर हो ही नहीं सकता, समझ रहे हैं? सो, इसी के साथ हमारा पहला पोर्शन खत्म हुआ है, which is the basic features and morphology of a frog. समझ में आया है? लर्न हो जाएगा? पूरे सही गए मेरे? बढ़िया बढ़िया बेटा, जिसके पूरे सही जाए बेटा मैसेज जरूर कर देना, ठीक है। आओ आगे देखते हैं। डाइजेस्टिव, ये सेकंड टॉपिक है हमारा, ठीक है। अब हम एनाटॉमी में आ गए हैं। मॉर्फोलॉजी होता है जो बाहर की बॉडी होती है, एनाटॉमी होता है जब हम frog की बॉडी के अंदर चले गए, अब हम उसके सिस्टम्स पढ़ेंगे। सो हम डाइजेस्टिव सिस्टम से शुरू करेंगे। डाइजेस्टिव सिस्टम जितना जितना मैं बताऊं तुमने उतना उतना पढ़ना और कुछ नहीं है, ठीक है। ये frog का मुंह है, ठीक है। ये frog मैंने ऐसे लटाया हुआ है। सो यहाँ से माउथ आ गया, माउथ से एकदम से ऐसे चौड़ा सा पार्ट आएगा जिसको हम बोलेंगे बक्कल कैविटी, ठीक है। बक्कल कैविटी से ऐसे एक ऐसा पोर्शन आएगा जिसको हम फेरिंग्स बोलेंगे। ये बिल्कुल ह्यूमंस की तरह है, देखो बहुत कुछ ह्यूमंस की तरह है। अगर तुमने ह्यूमन फिजियोलॉजी पढ़ी है तो तुम्हें बहुत जल्दी समझ में आ जाएगा, है ना। Mouth, buccal cavity, pharynx. Pharynx के बाद यहाँ पे हमारी एक ट्यूब आएगी जिसको हम ईसोफेगस कहते हैं। अब देखो इसमें लैरिंग्स नहीं है ना, एनसीईआरटी में कहीं लैरिंग्स दिया ना आपने लैरिंग्स पढ़ना है, ठीक है। जैसे ह्यूमंस में क्या होता है, फेरिंग्स के बाद लैरिंग्स रहता है, इसमें सीधा एसोफेगस पढ़ना है आपने। एसोफेगस इसकी शॉर्ट रहेगी, क्यों शॉर्ट रहेगी? क्योंकि नेक तो है नहीं, एसोफेगस नेक में से निकलती है, क्यों? Because frog doesn't have neck, ठीक है। छोटी सी एसोफेगस रहेगी, ठीक है। अब एसोफेगस ह्यूमंस की भी स्टमक में खुलती है, तो यहाँ भी ये स्टमक में ऐसे खुल जाएगी। अभी ये ज्यादा ना एसोफेगस और स्टमक का पता नहीं चलता कि कहाँ से स्टमक शुरू है कहाँ से नहीं, बट ये स्टमक है। तो फूड जो यहाँ से आता है वो यहाँ पे डाइजेस्ट होना शुरू होता है, यहाँ से डाइजेस्टिव एंजाइम्स रिलीज होते हैं स्टमक के। जैसे ह्यूमंस में एच सी एल रिलीज होता है, इनमें भी होता है, प्लस डाइजेस्टिव जूसेस निकलते हैं यहाँ पे।
डाइजेस्टिव जूसेस हमारे निकलते हैं, ठीक है। अब स्टमक जो है वो ओपन होगा आगे एक पतली सी ट्यूब में जिसको हम इंटेस्टाइन कहेंगे बेटा, ठीक है। तो ये हमारी इंटेस्टाइन है। इंटेस्टाइन के दो पार्ट्स हैं जिसमें एक ही एनसीईआरटी में मेंशन्ड है, ऊपर वाले पार्ट को डुओडेनम कहते हैं। फिर एक्चुअली स्मॉल इंटेस्टाइन है, स्मॉल इंटेस्टाइन भी ऐसे एनसीईआरटी में टर्म यूज नहीं है, सिर्फ इंटेस्टाइन ही टर्म यूज है। और ileum, I L E U M. अब पता क्या है, जैसे हमारी में तो जैजुनम भी होता है, डुओडेनम जैजुनम इलियम रहता है, इनकी छोटी रहती है, इनकी जैजुनम नहीं रहती। इनका जो एलिमेंट्री कैनाल है, डाइजेस्टिव सिस्टम है ना, दो पार्ट्स हैं, alimentary canal plus glands, digestive glands. So इसकी जो एलिमेंट्री कैनाल रहती है ना बेटा, ये बहुत शॉर्ट रहती है, ठीक है। ये neet में क्वेश्चन हो सकता है कि frog की एलिमेंट्री कैनाल लॉन्ग है शॉर्ट है, बहुत शॉर्ट रहती है, इसमें जेजुनम भी नहीं रहता इसके स्मॉल इंटेस्टाइन में। क्यों? क्योंकि ये कार्निवोरस है। कार्निवोर्स की हमेशा ही जो डाइजेस्टिव कैनाल है वो, एलिमेंट्री कैनाल है वो छोटा रहेगा, और जो हर्बीवोर्स है उनका डाइजेस्टिव कैनाल हमेशा ही बड़ा रहेगा, एलिमेंट्री कैनाल हमेशा ही बड़ा रहेगा, क्योंकि उनको ज़्यादा टाइम लगेगा, ज़्यादा स्पेस चाहिए डाइजेशन के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे जेजुनम नहीं मिलेगा आपको स्मॉल इंटेस्टाइन में, बस ड्यूडेनम और इलियम ही मिलेगा। अब यहाँ पे यहाँ पे डाइजेशन शुरू हुआ, यहाँ पे डाइजेशन हो रहा है, यहाँ पे पूरा डाइजेशन हो रहा है। डाइजेशन यहीं पे, एंड ऑफ डाइजेशन यहीं पे हो जाएगा इलियम में, एंड ऑफ डाइजेशन। इसके बाद कोई डाइजेशन नहीं है स्मॉल इंटेस्टाइन में। जो हमारे भी ऐसा होता है, स्मॉल इंटेस्टाइन में जितना होना हो गया, लार्ज इंटेस्टाइन में कोई डाइजेशन नहीं होता, इसका भी नहीं होगा। यहाँ पे इसके विलाय और माइक्रोविलाय दिए हुए हैं ऐसे एब्जॉर्प्शन के लिए, विलाय जैसे बिल्कुल हमारे होते हैं बिल्कुल वैसे ही माइक्रोविलाय दिए हुए हैं, ठीक है। सारा एब्जॉर्प्शन भी यही हो जाएगा, ठीक है। End of digestion and absorption, absorption भी हो गया। अब यहां से सीधा होगा लार्ज इंटेस्टाइन शुरू। लार्ज इंटेस्टाइन में वैसे तो दो तीन पार्ट्स होते हैं frog में, लेकिन एनसीईआरटी में सिर्फ एक ही दिया हुआ है, रेक्टम। ऐसे रेक्टम अनडाइजेस्टेड वेस्ट बनेगा। रेक्टम का अगला जो पोर्शन है ऐसे एक ऐसा पोर्शन रहता है, इसको हम क्लोएका कहते हैं। क्लोएका का एंड रहता है क्लोएकल एपर्चर, और यहाँ से जो अनडाइजेस्टेड वेस्ट है वो बाहर रहता है। ये बेसिक आपका बेसिक सा डाइजेस्टिव सिस्टम है। अब ये बेसिक सा डाइजेस्टिव सिस्टम नहीं है, बेसिक सी एलिमेंट्री कैनाल है। अभी आपने डाइजेस्टिव ग्लैंड्स नहीं लगाए, ठीक है। डाइजेस्टिव ग्लैंड्स इसके दो ही पढ़ने हैं आपको, डाइजेस्टिव ग्लैंड्स आपको सिर्फ दो ही पढ़ने हैं, एक लिवर एक पैंक्रियास, ठीक है। तो बड़ा ही गंदा सा लिवर दिखाया हुआ है, ऐसे फैला के पता नहीं क्या ही लिवर दिखाया हुआ है ऐसे करके चौड़ा करके, बट कुछ नहीं, लिवर है वो बेटा, उससे डरना नहीं है, ठीक है। लिवर प्रोड्यूस करता है बाइल, बाइल प्रोड्यूस करके वो ऑब्वियसली जैसे ह्यूमंस में होता है गॉल ब्लैडर में स्टोर करता है। ये गॉल ब्लैडर है, गॉल ब्लैडर में यहाँ पे स्टोर करता है, ठीक है। गॉल ब्लैडर से फिर ये इसको ऐसे नीचे यहाँ पे डूडनम में पोर कर देता है, ठीक है। लेकिन साथ में यहाँ पे पैंक्रियाज भी रहती है ऐसे, ये पैंक्रियाज एनसीईआरटी में दिखाई ही नहीं हुई है, ठीक है। ये पैंक्रियाज भी अपना जूस यहाँ पे ऐसे ऐसे डाल देती है। एक्चुअली ये थोड़ा ऊपर डालती है, मैंने थोड़ा सा गलत बना दिया, ऐसे डाल देती है, ठीक है। और फिर ये पैंक्रियाटिक जूस यहाँ से और यहाँ से बाइल दोनों निकल के इस ट्यूब से, ये जो ट्यूब है ना ये वाली जो दोनों का सामान लेके जा रही है, इसको बोलते हैं कॉमन बाइल डक्ट। अब यहाँ पे थोड़ा डिफरेंस है, ह्यूमंस में इसको कॉमन बाइल डक्ट नहीं बोलते, सी बी डी नहीं बोलते, ह्यूमंस में इसको बोलते हैं हेपेटोपैंक्रियाटिक डक्ट, जो कि लिवर से और पैंक्रियास से दोनों से सामान लेके जाती है ड्यूोडेनम में, इसको हेपेटोपैंक्रियाटिक डक्ट बोलते हैं, लेकिन frog में इसको कॉमन बाइल डक्ट बोलते हैं, ठीक है। तो दो ही ग्लैंड्स आपको पढ़ने हैं, गॉल ब्लैडर जो कि बाइल स्टोर करता है, सॉरी लिवर जो कि बाइल बनाता है, गॉल ब्लैडर स्टोर करता है, और पैंक्रियास जो है पैंक्रियाटिक जूस रिलीज करता है। बाइल का बिल्कुल वही फंक्शन है जो एनसीईआरटी अपना ह्यूमंस में होता है बेटा। बाइल क्या करेगा? इमल्सिफाई फैट, इमल्सिफाई करेगा फैट को, और पैंक्रियाज रिलीज करेंगी पैंक्रियाटिक जूस, जैसे बिल्कुल ह्यूमंस में करता है, सब कुछ डाइजेस्ट करेंगी, कार्बोहाइड्राइजेशन, प्रोटीन डाइजेशन, ठीक है, then और भी सारा डाइजेशन इसमें रहेगा, लेकिन इसमें दो ही दिए हुए एनसीईआरटी में। ये बेसिक सा डाइजेस्टिव सिस्टम है आपका, बेसिक सा डाइजेस्टिव सिस्टम है, कुछ नहीं है इसमें। सीक्वेंस याद करना है किसके बाद क्या आता है। Mouth, buccal cavity, pharynx, pharynx के बाद इसोफेगस जो कि छोटी रहती है, स्टमक, स्टमक का काम है एच सी एल और रिलीज करना है गैस्ट्रिक जूसेस, ठीक है। Then intestine जो कि बहुत छोटी है, पूरा एलिमेंट्री कैनाल ही छोटा है। पहला पार्ट डुओडेनम, दूसरा पार्ट इलियम, इसी में सारा डाइजेशन होकर एब्जॉर्प्शन हो जाएगा। लार्ज इंटेस्टाइन में कोई एब्जॉर्प्शन नहीं हो रहा। रेक्टम है, रेक्टम सीधा खुलेगा क्लोइका में। क्लोइका बड़ी कमाल की चीज़ है, इसमें क्लोइका में सब कुछ खुल जाएगा, किडनी से यूरेटर भी क्लोइका में खुलेंगे, ठीक है, सेक्स ऑर्गन से स्पर्म और ओवम भी सारा क्लोइका में खुलेगा, सबका ओपनिंग एक है, क्लोइकल ओपनिंग। अनडाइजेस्टेड वेस्ट का भी, यूरिन का भी, स्पर्म का भी, ओवम का भी, सभी इसी ओपनिंग से निकलेगा, सभी इसी इसी में आके लगेंगी चीजें। और और अभी आप देखोगे आगे। बेसिक डाइजेस्टिव सिस्टम आपको समझ में आ गया है। ये मैंने बनाया भी है आप लोगों के लिए थोड़ा सुंदर डायग्राम, ये आप कर सकते हैं। अब रेफर, अब आपको एनसीईआरटी करनी है रेफर, तो मेन जो आपको रेफरेंस चाहिए।
एसोफेगस से शुरू किया है, फेरिंग्स नहीं दिखाया, बकल कैविटी नहीं दिखाई, माउथ नहीं दिखाया, बट आपको पता है वो बट ऑब्वियस है कि माउथ होगा, बकल कैविटी होगा, फेरिंग्स होगा, तभी एसोफेगस होगा, लिखा हुआ है एनसीईआरटी में ये सब चीज़ें। फिर देखो यहाँ से सीधा एसोफेगस से स्टमक, ये बड़ा अजीब सा ये लिवर ऐसे लटका दिया है हवा में, ये पंख से बना दिए हैं, ठीक है। बाइलोब्ड लिवर इसका नजर आ रहा है, यहाँ ये बाइल बना के गॉल ब्लैडर में डालेगा, ठीक है। अब गॉल ब्लैडर का और इसका कोई कनेक्शन नहीं दिखाया हुआ डुओडेनम का, गॉल ब्लैडर का सारा सिक्रेशन डुओडेनम में आना है। पैंक्रियाज नहीं दिखाई हुई, पैंक्रियाज को लेते हुए सी बी डी से यहाँ पे कनेक्शन बनना है। ये आपका इंटेस्टाइन आ गया, इंटेस्टाइन के दो पोर्शन है, डुओडेनम एंड इलियम। फिर आपका आ गया लार्ज इंटेस्टाइन, उसमें रेक्टम है, रेक्टम और क्लोएका। अब ये यूरिनरी ब्लैडर यहाँ क्या कर रहा है वो मैं आपको बताऊंगी। बहुत सारे सिस्टम्स एक साथ दिखा दिए, देखो यहाँ पे आपका एक्सक्रीटरी सिस्टम भी एक साथ दिखा दिया हुआ है। ये किडनीज है, किडनीज से जो यूरेटर है वो यूरिन लेके भी क्लोएका में ही आ रहे हैं, ठीक है। Then ये आपका यहाँ पे वैस्कुलर सिस्टम दिखाया है, हार्ट से ब्लड जा रहा है नीचे, वो किडनीज को ब्लड सप्लाई कर रहा है। यहाँ पे बड़े सारे सिस्टम्स यहाँ पे दिखा दिए हुए हैं। ये आप लोगों के पढ़ने के लिए है, मैं आप लोगों को समझा चुकी हूँ, ये आप पढ़ सकते हैं। अच्छा एक चीज़ जो मैं भूल गई, फूड जो है बाइलोब्ड टंग से कैप्चर होगा। frog जो है हमेशा हिलती हुई चीज़ को पकड़ता है, जनरली चुप बैठे हुए प्रे को वो नहीं पकड़ता। जैसे ही उसको कोई चीज़ हिलती हुई नजर आती है वो अपने मुंह से ऐसे एक बाइलोब्ड टंग को ऐसे बाहर निकालता है। दो लोब्स होते हैं इसके टंग के, बाइलोब्ड चिपचिपी होती है आगे से, और इस पे जो है स्पाइडर हो गया, इंसेक्ट हो गया, ये चिपक जाएगा और ये फिर इसको मुंह में डाल लेगा। आपको पता है frog के सिर्फ ऊपर वाले दांत होते हैं, नीचे वाले दांत नहीं होते। हालांकि एनसीईआरटी में नहीं दिया हुआ, but you can laugh thinking about it. ये बूढ़े इंसान की तरह है, ऊपर दांत है नीचे दांत ही नहीं है। उसके दांत चबाने के लिए नहीं होते, बेसिकली वो बाहर ना भाग जाए जो उसने कीड़ा पकड़ा है उसको पकड़ने के लिए होते हैं, प्री हिंसाइल होते हैं, ठीक है। ये सब आप लोगों को आता है। मैं यहाँ से शुरू कर रही हूँ पढ़ाना। Body cavity of frog accommodates different organ system such as digestive, circulatory, respiratory, nervous, excretory, reproductive systems, ठीक है जी, जो कि वेल डेवलप्ड हैं सारे के सारे। डाइजेस्टिव सिस्टम कंसिस्ट्स ऑफ कितना, alimentary canal and glands. Alimentary canal में जो है वो शॉर्ट रहेगी, क्यों? इसका एजर्शन रीजन बन सकता है, जहां because आ गया वहां एजर्शन रीजन बन सकता है neet के लिए। इससे पहले वाला एजर्शन आ जाएगा, इसके बाद वाला रीजन बन जाएगा। And hence the length of intestine is reduced. The mouth opens into buccal cavity that leads to esophagus through pharynx. Buccal cavity और एसोफेगस के बीच में फेरिंग्स है, थ्रू फेरिंग्स, फेरिंग्स के थ्रू एसोफेगस में खुलेगा, ठीक है जी। फिर एसोफेगस जो मैंने सीक्वेंस बताया वो याद कर लो, ठीक है। एसोफेगस जो है वो शॉर्ट ट्यूब है, ठीक है, फिर वो स्टमक में ओपन होती है, ठीक है, जो कि फिर इंटेस्टाइन में ओपन होता है, फिर वो रेक्टम में ओपन होता है, फाइनली जो है वो क्लोएका में ओपन होता है।
लिवर जो है वो बाइल सिक्रेट करता है जो कि गॉल ब्लैडर में स्टोर होता है। पैंक्रियाज जो है वो पैंक्रियाटिक जूस प्रोड्यूस करता है। फूड जो है वो बाइलोब टंग से कैप्चर होता है। Digestion of food takes place by the action of H C L and gastric juices जो कि स्टमक से रिलीज होता है। पार्शियली डाइजेस्टेड फूड को हम काइम कहते हैं, मैं बताना भूल गई थी। स्टमक में जो पार्शियली डाइजेस्टेड फूड होता है उसको काइम कहते हैं, C H Y M E, chyme. इसको याद रखना है, neet में क्वेश्चन बन सकता है। Is pass from stomach to first part of small intestine जिसको हम डुडेनम कहते हैं। Duodenum receives bile from gall bladder and pancreatic juice from the pancreas through a common bile duct. इसको याद रखना है, क्वेश्चन आ सकता है। Bile emulsifies fat and pancreatic juice digests carbohydrates and proteins. Final digestion takes place in the intestine. Digested food is absorbed by numerous finger-like folds, जैसे हमारे होते हैं villi and microvilli in the intestine. Undigested solid waste जो है it moves into rectum and then into cloaca and then outside. ठीक है जी, क्वेश्चंस कर लें इसके। मैं कुछ क्वेश्चंस बना के लाई हूँ। सेकंड टॉपिक आपका खत्म हो गया है, चलिए शुरू करेंगे बेटा। Assertion reason, the alimentary canal of frog is short, frogs are omnivores. जल्दी बताएंगे इसका आंसर, जल्दी से। ये सही है, ये गलत है? Frogs are carnivores, तो ये वाली बात गलत हो गई। जब एजर्शन सही और रीजन गलत हो तो आंसर आप नीचे देखेंगे, एजर्शन सही और रीजन का कौन से उसमें दिया हुआ है, आप देख के उसे मार्क कर देंगे। The buccal cavity of frog opens into, buccal cavity किस में ओपन होती है? एसोफेगस में, फेरिंग्स में, स्टमक में या डाइजेस्टिव ग्लैंड्स में? बकल कैविटी फेरिंग्स में ओपन होगी बेटा, फेरिंग्स एसोफेगस में ओपन होगा। Find the right statement regarding oesophagus of frog. Oesophagus के लिए सही स्टेटमेंट ढूंढना है। एसोफेगस एक लॉन्ग ट्यूब है, एसोफेगस स्टमक में ओपन होती है, oesophagus continues as the intestine. कौन सा सही है? मैम मेरी सिस्टर आपसे ही पढ़ी है, उसका सिलेक्शन एम्स ऋषिकेश में हुआ है। Thank you Rakesh Kumar, you are most welcome बेटा, बहुत खुशी हुई मुझे आप लोगों की बात सुन के। It is a short tube, it opens into stomach, it does not continue as intestine. वो तो it continues as stomach. Continues का मतलब ये होता है कि उसके आगे वाला पार्ट कौन सा है, तो एसोफेगस के अगले वाला पार्ट स्टमक है, ना कि स्मॉल इंटेस्टाइन, है ना। सो आंसर is to. चलिए Statement one and two. Frog captures food with help of its tongue. Partially digested food in stomach of frog is called chyle. जल्दी बताएंगे।
Frog captures food with the help of its tongue, सही है ये। Partially digested food in stomach is called chyme, chyle नहीं काइम। तो ये क्या हो गया, ये ट्रू ये फॉल्स। जब फर्स्ट ट्रू है और सेकंड फॉल्स है तो थर्ड हो गया। Next question, final digestion in frog takes place in, last कब डाइजेशन होता है? हाँ जी बेटा पूछिए, नोट्स डलवा देती हूँ बेटा, मैं नोट्स डलवा देती हूँ। अच्छा अभी तो टीम चली गई बेटा, घर चलेगी ना टीम, अभी अभी तो नहीं डलवा पाऊंगी मैं, कल अपने hand written notes P P T भी डलवा दूंगी और इसके अलावा अपने हैंड रिटन नोट्स भी डलवा दूंगी, दोनों डलवा दूंगी। Final digestion in frog takes place in intestine, rectum में कोई डाइजेशन नहीं होती बेटा। रेस्पिरेटरी सिस्टम ऑफ frog पे बात करते हैं, आइए। frog में actually three types of respiration रहता है, थ्री टाइप्स ऑफ रेस्पिरेशन रहता है, ध्यान से सुनो। एक तो आपको पता है क्यूटेनियस, स्किन से, उसके लिए मॉइस्ट स्किन रहता है, है ना, मॉइस्ट स्किन से रहता है। अब ये आपको ध्यान रखना है कि क्यूटेनियस कब होती है, जब हम पानी में होते हैं तब होती है, लैंड पे होते हैं तब होती है, या जब हम हाइबरनेशन या एस्टिवेशन में होते हैं तब होती है। Only mode of respiration in water, water में सिर्फ क्यूटेनियस होती है, ध्यान रखेंगे बेटा। क्वेश्चन यही आना है कि किस कौन सी कहाँ पे होती है, सबको पता है, स्किन से होती है, लंग्स से होती है, बक्कोफेरेंजियल होती है, तीन सबको पता होती है। कहाँ पे कौन सी होती है बस इस पे बच्चे मार खा जाते हैं। लैंड पे भी होती है लेकिन ओनली मोड नहीं है, और जब एस्टिवेशन और हाइबरनेशन होता है तो सिर्फ क्यूटेनियस रेस्पिरेशन होती है। Only mode of respiration in hibernation and aestivation. जब हाइबरनेशन और एस्टिवेशन रहेगा, जब वो चुपचाप बेचारा सो रहा होगा अपने बरों में, तो सिर्फ क्यूटेनियस रेस्पिरेशन करेगा। जब पानी के अंदर होगा, रिप्रोडक्शन कर रहा होगा, सिर्फ क्यूटेनियस रेस्पिरेशन करेगा। लैंड में बहुत सारी दो दो और प्रकार के रेस्पिरेशन रहता है। लैंड में दो और प्रकार का रेस्पिरेशन रहता है। लैंड में तीनों प्रकार का रेस्पिरेशन रहता है, क्यूटेनियस तो रहता ही है, एक और रहता है जिसको बोलते हैं हम बक्कोफेरेंजियल, बक्कोफेरेंजियल, और थर्ड रहता है पल्मोनरी, मतलब लंग्स से।
लंग्स से देखो क्या होता है, frog जब सांस लेता है तो मुंह से सांस लेता है या नाक से, सॉरी नाक से सांस लेता है, नॉस्ट्रल से सांस लेगा, नॉस्ट्रल से एयर अंदर आएगा, ठीक है। ये बक्कल कैविटी है, बक्कल कैविटी है। तो जब एयर बेटा बक्कल कैविटी में आती है ना, तो बक्कल कैविटी का ये जो मेम्ब्रेन है, बक्कल कैविटी का ये जो मेम्ब्रेन है ये बहुत मॉइस्ट है और बहुत ही एयर के लिए परमिएबल है, ठीक है। तो ये बक्कल कैविटी से भी ऑक्सीजन को एब्जॉर्ब कर लेता है, बक्कल कैविटी में भी रेस्पिरेशन रहता है। जैसे थोड़ा और अच्छा बना सकती हूँ मैं इसको, ठीक है। बक्कल कैविटी के अंदर भी इसका ऑक्सीजन जो है एब्जॉर्ब हो जाएगा बॉडी में, ठीक है, बक्कल कैविटी के अंदर भी। तो इसको बक्कोफेरेंजियल रेस्पिरेशन बोलते हैं, बक्कल कैविटी के अंदर। अब बक्कल कैविटी जो है यहाँ से बंद हुआ, यहाँ से ऐसे एक ओपनिंग रहता है, ठीक है, इसको हम ग्लॉटिस बोलते हैं, ठीक है। ये मान लो ये फेरिंग्स है, ये फेरिंग्स है। अब यहाँ से दो ओपनिंग्स रहता है बेटा, एक तो ओपनिंग मान लो रह गया एसोफेगस का, जो कि आपका रेस्पिरेशन उसके लिए, सॉरी कहाँ गया, ठीक है, एक तो रहता है एसोफेगस का है, और दूसरा जो ओपनिंग रहता है वो रहता है लंग्स का। यहाँ से ऐसे दो पिंक कलर के लंग्स रहते हैं, तो मैं ऐसे बना देती हूँ, एक जो है वो इधर चला गया एसोफेगस के लिए, ठीक है, ये जो ओपनिंग है ये कॉमन ओपनिंग रहता है, और यहाँ पे ये चला गया लंग्स के लिए, ठीक है। यहाँ से खाना चला गया एसोफेगस में और यहाँ से हवा चली गई लंग्स में। लंग्स कैसा रहेगा? पिंक कलर के सैक लाइक स्ट्रक्चर्स हैं, सैक लाइक स्ट्रक्चर्स हैं। शेप देख रहे हो आप इनकी, यही शेप रहती है इनकी, इस तरीके से शेप रहती है। फिर इनका लंग्स में रेस्पिरेशन रहता है, जो ऑक्सीजन यहाँ आ गई फिर वहां से गैसियस एक्सचेंज रहेगा, तो इसको बोलते हैं पल्मोनरी रेस्पिरेशन। जब लैंड पे होगा तो तीनों होगा, यहां से स्किन से क्यूटेनियस रेस्पिरेशन भी होगा, ठीक है, बक, बक्कल कैविटी से बक्कोफेरेंजियल भी होगा और लंग्स से पल्मोनरी रेस्पिरेशन भी होगा। जब पानी में होगा सिर्फ क्यूटेनियस रेस्पिरेशन होगा, जब एस्टिवेशन हाइबरनेशन होगा सिर्फ क्यूटेनियस रेस्पिरेशन होगा। रेस्पिरेशन समझ में आ गया आप लोगों को? रेस्पिरेशन समझ में आ गया बेटा आप लोगों को?
मेरी आवाज जो बच्चे कह रहे हैं कि धीरे आ रही है, ये आवाज आ रही है
टेस्ट गलत करो लेकिन वो आंसर होता है। आगे चलेंगे। The skin of frog is, the skin of frog is.
क्या? ये धीरे आवाज है? समझ में आ गया? क्यूटेनियस समझ में आ गया, स्किन से बक्कोफेरेंजियल आ गया, बक्कल कैविटी से एक्सचेंज हो गया, और पल्मोनरी समझ में आ गया, लंग्स में हो गया। कौन सी कब होती है ये समझ में आ गई? एनसीईआरटी पढ़ लें, ये मैं आप लोगों को सब कुछ बता चुकी हूँ, एनसीईआरटी पढ़ लेते हैं। Frogs respire on land and in water by two different methods. In water, skin acts as aquatic respiratory organ. Frog के पास, एडल्ट frog के पास गिल्स नहीं होते कि वो गिल को आप बोल दो कि एक्वाटिक रेस्पिरेटरी ऑर्गन है, नहीं, सिर्फ क्यूटेनियस रेस्पिरेशन रहता है। तो skin acts as aquatic respiratory organ. Dissolved oxygen in water is exchanged through skin by diffusion. On land, buccal cavity, skin and lungs act as respiratory organs. The respiration by lungs is called pulmonary respiration. The lungs are a pair of elongated, lambe, pink color के sac like structures present in upper part of trunk. ये ट्रंक है, ये इसका मुंह है, ये ट्रंक है ना, तो ये यहीं से यहाँ पे यहाँ पे ग्लॉटिस आ गया, यहीं पे है, upper part of the lung में ही है, ज्यादा नीचे नहीं गए ये, ठीक है। And air enters the nostrils into buccal cavity and then into lungs. During aestivation and hibernation gaseous exchange जो है वो सिर्फ स्किन से होता है। आओ क्वेश्चंस पे, तीन टॉपिक्स खत्म हो गए साथ में से। When a frog is in water dash acts as respiratory organ, अभी पढ़ाए हैं, जल्दी बोलो। Hi Ritu ma'am, I am in graduation. I have learned so many things from your videos and still learning. Biology became my favorite subject because of you and from you. Love you a lot. <laughs> आइए, जब पानी में रहेगा, कौन फोर लिख रहा है, कौन नालायक फोर लिख रहा है? इतना समझा दिया कि जो बक्कल कैविटी है वो सिर्फ लैंड पे काम आएगी, लंग्स जो है सिर्फ लैंड पे काम आ रहे हैं। पानी में तो नॉस्ट्रल से अंदर ही नहीं सांस ले पा रहा ना वो, जब नॉस्ट्रल से अंदर नहीं सांस आएगा तो बक्कल कैविटी से कैसे रेस्पिरेशन करेगा? बक्कोफेरेंजियल कैसे हो पाएगा? नहीं हो पाएगा ना, लंग्स से नहीं हो पाएगा ना, स्किन से रहेगा ना सिर्फ। Lungs in frog are cube like, pink colored sac like structures present in lower part of trunk region, all of the above. जो बच्चे कह रहे हैं कि प्लस टू कवर करिए मैम, अब नेक्स्ट चैप्टर में एवोल्यूशन लूंगी, आ, उसी के नोट्स बन रहे हैं, उसी के क्वेश्चंस बन रहे हैं। सो, जैसे ही एवोल्यूशन का काम पूरा होगा मैं चैप्टर की रिकॉर्डिंग डाल दूंगी इसी चैनल पे। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो क्यों नहीं किया है? क्या आप neet ट्वेंटी ट्वेंटी फोर में अच्छा नहीं करना चाहते हो?
इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो, सारे के सारे इसी पे ही डलेंगे। और इंस्टा पे मैं छोटी छोटी वीडियोस डालती हूँ, biology से रिलेटेड ही डालती हूँ, बहुत रैंडम वीडियोस नहीं डालती, it's all related to NEET syllabus. तो आप इंस्टा पे भी मुझे फॉलो कर सकते हैं, बायोफेरी के नाम से है। Please refrain from following random accounts on Instagram. आप इंस्टाग्राम पे हर कुछ मत कीजिए फॉलो। इंस्टाग्राम ऐसी चीज़ है बेटा, उसमें डूब जाओगे, निकल नहीं पाओगे। अच्छे अच्छे नहीं निकल पाते, मैं नहीं निकल पाती, मेरे माँ बाप नहीं निकल पाते, तुम्हारे माँ बाप नहीं निकल पाते, तुम तो अभी छोटे बच्चे हो, कोई नहीं निकल पाता। इंस्टाग्राम पे सबको अनफॉलो कर दीजिए, जो भी आपने रैंडम अकाउंट्स फॉलो करे हुए हैं, कुछ नहीं होने वाला। अगर इंस्टाग्राम में, मैं भी इसलिए वीडियोस बनाती हूँ कि इंस्टाग्राम तो तुम्हारे फ़ोन में है ही है, तुम चला ही रहे हो, तो अगर चला ही रहे हो तो फिर biology पढ़ लो। सबसे अच्छी तो बात है इंस्टाग्राम मत ही चलाओ, बट अगर तुम चला रहे हो, तुम्हारे फ़ोन में है, तो सिर्फ एक ही बंदे को फॉलो करो कि जब पढ़ इंस्टाग्राम पे स्क्रॉल करो, चलो मजे ही आ जाएंगे, biology पढ़ते हुए मजे आ जाएंगे। क्यूब लाइक नहीं है, they are sac like, they are elongated, present in upper part of trunk. तो सिर्फ टू आंसर है इसका। Statement one two, during hibernation and aestivation respiration occurs with the help of lungs. Statement two, nostril, buccal cavity and lungs is the correct pathway of air in frog. ये है गलत या सही? गलत या सही? ये गलत है। हाइबरनेशन और एस्टिवेशन में सिर्फ स्किन काम आती है, ये सही है, ये करेक्ट पाथवे नॉस्ट्रल से बकल कैविटी, बकल कैविटी से लंग्स। सो जब पहला स्टेटमेंट गलत है और दूसरा जब सही है तो आपने मार्क करना है। देखो बेटा ये ना चेंज कर देता है neet, इसको मान लो स्टेटमेंट वन कर देगा, इसको ऐसे कर देगा, तो आपने ध्यान से पढ़नी है चारों स्टेटमेंट, फिर जो आपका मैच करता है आपने वो लगाना है। और एजर्शन रीजन में भी ऐसा ही करता है neet. चलें चौथे टॉपिक पे चलते हैं, blood vascular system. Blood vascular system मतलब basically circulatory system. Circulatory system में आपको जो समझना है, देखो सर्कुलेटरी सिस्टम में तीन चीजें हैं, blood, heart, blood vessels. Blood vessels के बारे में ज्यादा कुछ सीखना नहीं है, आपको सीखना है बेसिकली ब्लड के बारे में और हार्ट के बारे में। देखो बेटा जो रिपीट क्वेश्चन है, रिपीट पीवाईक्यू है एनसीईआरटी में, वो ये है कि जो इसका ब्लड है इसमें आरबीसी रहेगा, ठीक है, लेकिन जैसे हमारा आरबीसी वैसे इसमें हीमोग्लोबिन रहेगा, जैसे हमारे हीमोग्लोबिन है, हीमोग्लोबिन भी रहेगा, लेकिन इसके आरबीसी में न्यूक्लियस रहेगा इतना मोटा। ह्यूमंस के आरबीसी में न्यूक्लियस नहीं रहता। ये सबसे बड़ा फर्क है frog के ब्लड में और हमारे ब्लड में। frog का ब्लड भी रेड होगा क्योंकि इसके पास हीमोग्लोबिन है और हीमोग्लोबिन का कलर रेड होता है, आप लोगों को पता है, तो इसका ब्लड कलर भी, ब्लड का कलर रेड रहेगा। सब कुछ हमारे ब्लड जैसे दिखेगा। जो आपको नहीं दिखेगा वो ये है कि न्यूक्लिएटेड आरबीसी रहता है यार। ये सबसे बड़ा रिपीट क्वेश्चन है, आएगा तो ये आ जाएगा मुंह उठा के।
ठीक है। Then heart भी इससे हमारे से बहुत डिफरेंट रहता है, इसका थ्री चेम्बर्ड हार्ट रहता है। सर्कुलेशन इसकी क्लोज सर्कुलेशन रहेगी। क्लोज सर्कुलेशन मतलब इसके पास प्रॉपर आर्टरीज, वेन्स और ब्लड वेसल्स वो हैं, क्या बोलते हैं उनको, कैपिलरीज है। क्लोज्ड सर्कुलेशन रहेगा इसका, ठीक है। क्लोज सर्कुलेशन ह्यूमंस में भी है, ठीक है। क्लोज सर्कुलेशन तो पूरे उसमें है, क्या बोलते हैं, I think पूरे कॉर्डाटा में क्लोज सर्कुलेशन है, हाँ कॉर्डाटा में ही है, ठीक है। लेकिन हमारा फोर चेम्बर्ड हार्ट है, इसका थ्री चेम्बर्ड हार्ट रहेगा। इसका कैसे रहेगा, देखो इधर देखो, दो एट्रिया रहेंगे और एक वेंट्रिकल रहेगा ऐसा, ठीक है। ये कौन सा हो गया, ये कौन सा हो गया, मान लो ये बंद, ये ये frog है तो ये वाला हो गया राइट, है ना, राइट एट्रियम, ये लेफ्ट एट्रियम, ये एक सिंगल वेंट्रिकल रहेगा। इसको मैं अगले पेज पर बनाती हूँ, थोड़ा और डिटेल में इसको हमने समझना है कि इसका हार्ट कैसा रहता है, ठीक है। इसके पास it has something called incomplete double circulation, incomplete double circulation. इसका मीनिंग क्या है अभी समझते हैं, ध्यान से देखो बेटा। ये इसका हार्ट है, ये लेफ्ट एट्रियम, सॉरी ये राइट एट्रियम बनाना था, ये राइट एट्रियम, ये लेफ्ट एट्रियम और ये वेंट्रिकल, ठीक है। अब इसके हार्ट की दो साइड्स हैं, समझ रहे हो, डोर्सल साइड और ये वेंट्रल साइड। जैसे हमारे भी हार्ट की है ये ये डोर्सल साइड, ये वेंट्रल साइड है। अब मैं दिखा रही हूँ इसके डोर्सल साइड। जनरली तो हम हार्ट की वेंट्रल साइड दिखाते हैं क्योंकि ह्यूमन हार्ट करते हैं तो तुम वेंट्रल ही देख रहे हो ना, तो वेंट्रल साइड दिखा रहे हैं। लेकिन इसकी दिखाते हैं हम डोर्सल साइड। क्यों दिखाते हैं हम डोर्सल साइड? क्योंकि इसकी डोर्सल साइड पे एक ऐसे ट्रायंगुलर पोर्शन होता है, ऐसे ऐसे ऐसे, ठीक है, जो कि वेना कावा, सुपीरियर और इंफीरियर वेना कावा नाम की वेन्स से डीऑक्सीजनेटेड ब्लड क्या लेता है ऐसे, और इसमें पूरा डीऑक्सीजनेटेड ब्लड ऐसे भर जाता है। ये डोर्सल साइड की बात है, ठीक है। ये पूरा डीऑक्सीजनेटेड ब्लड भर लेता है डोर्सल साइड पे है हार्ट के। अब क्योंकि इसमें वीनस ब्लड आ रहा है तो इसको हम बोल देते हैं साइनस वेनोसस। इसके नाम से ही पता चल रहा है कि ये डीऑक्सीजनेटेड ब्लड ले रहा है, नाम से ही पता चल रहा है कि डीऑक्सीजनेटेड ब्लड ले रहा है क्योंकि इसका नाम विनोसस है, वीनस ब्लड ले रहा है, साइनस विनोसस। ये ट्रायंगुलर स्ट्रक्चर होता है जो कि रिसीव करता है सारा डीऑक्सीजनेटेड ब्लड। देखो हमारे ह्यूमंस में क्या होता है, सीधा राइट एट्रियम डीऑक्सीजनेटेड ब्लड लेता है, यहाँ पे डायरेक्टली राइट एट्रियम नहीं ले रहा है, यहाँ पे पहले ये साइनस विनोसस ले रहा है, ट्रायंगुलर पोर्शन है और ये डोर्सल साइड पे, फिर यहां से यहां से ये सारा इधर जा रहा है, राइट एट्रियम में जा रहा है, ठीक है। जो लेफ्ट एट्रियम है वो ऑक्सीजनेटेड ब्लड ले रहा है ऐसे, यहां से ये ऑक्सीजनेटेड ब्लड भर दे रहा है वेंट्रिकल में, यहां से राइट एट्रियम जो है वो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड भर दे रहा है, और यहां पे मिक्सिंग हो रहा है, mixing of oxygenated and deoxygenated blood. यहाँ पे मिक्सिंग हो रहा है, ह्यूमंस में मिक्सिंग नहीं होता क्योंकि हमारे पास दो वेंट्रिकल रहता है, तो इधर वाले के पास डीऑक्सीजनेटेड आता है, इधर वाले के पास ऑक्सीजनेटेड आ जाता है, यहाँ पे सब मिक्स हो जा रहा है, मिक्स हो जा रहा है, इसीलिए ही इसको इनकम्प्लीट डबल सर्कुलेशन बोले हैं, इनकम्प्लीट डबल सर्कुलेशन बोलते हैं। अगर इसके पास दो वेंट्रिकल्स होते हैं ना तो ये डबल सर्कुलेशन बन जाता है प्रॉपर, ठीक है। अब ये डीऑक्सीजनेटेड ब्लड जो है पूरी बॉडी में घूम रहा है यहाँ पे, ठीक है, टू बॉडी, लंग्स में भी डी ये मिक्स ब्लड जो है पूरी बॉडी में भी चला जा रहा है, लंग्स में भी चला जा रहा है, समझ रहे हो? तो ये बड़ा अजीब सा। अच्छा एक एक चीज और रह गई, बॉडी में जाने से पहले, यहाँ से ब्लड बॉडी में जाने से पहले एक और स्ट्रक्चर में जाता है यहाँ पे। मान लो मैं इसका वेंट्रल साइड दिखाऊं, वेंट्रल साइड दिखाऊं तो वेंट्रल साइड पे क्या रहता है, यहाँ पे ये दोनों और यहाँ पे ये ऐसे। वेंट्रल साइड पे वेंट्रिकल से पहले, जैसे वेंट्रिकल से ब्लड निकला ऐसे एक सैक लाइक स्ट्रक्चर में जाता है ऐसे, और फिर पूरी बॉडी में जाता है ऐसे, पहले सैक लाइक स्ट्रक्चर में जाता है ब्लड पूरा। इसको हम बोलते हैं, अब देखो क्या बोलते होंगे इसको हम, क्योंकि इसमें आर्टरी वाला ब्लड है, अच्छा साफ वाला ब्लड है, तो इसको हम बोलते हैं कोनस आर्टीरियोसस, ट्रंकस आर्टीरियोसस भी बोलते हैं इसको। क्वेश्चन यही आता है कि ब्लड का सीक्वेंस क्या है फ्लो का। पहला क्वेश्चन आता है कि क्लोज्ड या ओपन सर्कुलेशन, क्लोज सर्कुलेशन। दूसरा क्वेश्चन कि आर बी सी वाला वही क्वेश्चन कि न्यूक्लिएटेड या ई न्यूक्लिएटेड, हीमोग्लोबिन है कि नहीं है, ये वाला क्वेश्चन। Then heart कितने चेम्बर्ड है, थ्री चेम्बर्ड। Then कौन सा सर्कुलेशन है, डबल सर्कुलेशन, सिंगल सर्कुलेशन या partial double circulation, incomplete double circulation. तो इनकम्प्लीट डबल सर्कुलेशन क्यों है, क्योंकि ब्लड मिक्स हो जा रहा है वेंट्रिकल में। Then sequence of blood क्या है, सीक्वेंस ऑफ ब्लड ये है कि पहले डीऑक्सीजनेटेड ब्लड आ रहा है कोनस आर्टेरियोसस में, वहां से राइट एट्रियम में, ठीक है, यहाँ से ऑक्सीजनेटेड ब्लड आ रहा है, फिर ये दोनों वेंट्रिकल में जा रहे हैं। वेंट्रिकल से बाहर निकलते हुए पहले एक सैक लाइक स्ट्रक्चर में जा रहे हैं जिसे कोनस आर्टेरियोसस कहते हैं, ठीक है, कोनस आर्टेरियोसस से फिर पूरी बॉडी में जा रहे हैं, ठीक है। डीऑक्सीजनेटेड ब्लड पहले साइनस वेनोसस में, फिर राइट एट्रियम में, फिर वेंट्रिकल में, फिर वहाँ से ऑक्सीजनेटेड ब्लड भी मिक्स हो गया, फिर वहाँ से कोनस आर्टेरियोसस में जा रहा है। ये याद रखना है, कोनस आर्टेरियोसस जो आपका वेंट्रल साइड पे है, ये जो है तिकोना वाला है, ये जो आपका डोर्सल साइड पे है, ठीक है जी। ऑलमोस्ट आपका फिनिश हो गया है सारा का सारा। ये वाली बात हो गई है, ये वाली बात हो गई है। हार्ट कवर्ड है पेरिकार्डियम से, जैसा हमारा ह्यूमंस में होता है। साइनस वेनोसस हो गया, कोनस आर्टेरियोसस हो गया, blood goes to all body parts from here हो गया। दो पोर्टल सर्कुलेशन हैं इनकी, hepatic portal circulation, hepatic portal circulation and renal portal circulation. ये ह्यूमंस में भी होता है हिपैटिक पोर्टल, हमारा रीनल नहीं होता, हिपैटिक पोर्टल रहता है। इसमें रीनल भी होता है, हमारा रीनल नहीं रहता है। ये क्या है बेसिकली, स्मॉल इंटेस्टाइन से डीऑक्सीजनेटेड ब्लड, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड पहले लिवर में जा रहा है, लिवर में जा रहा है, इसको हिपैटिक पोर्टल सिस्टम कहते हैं। रीनल पोर्टल सिस्टम क्या होता है, किडनीज और लोअर बॉडी के बीच में रहता है, किडनी और लोअर बॉडी के बीच में रहता है, इसको बोलते हैं रीनल पोर्टल सिस्टम। ये दो पोर्टल सिस्टम्स रहता है frog में, ठीक है जी। हाँ, ब्लड में प्लाज्मा और सेल्स होते हैं, R B C, W B C, platelets. Lymphatic system भी रहता है frog में, वही है, लिम्फ रहेगा, ठीक है, लिम्फ वेसल्स रहेगा, लिम्फ नोड्स रहेगा, ठीक है। लिम्फ में क्या है, आर बी सी नहीं रहेगा, लिम्फ व्हाइट कलर का होता है क्योंकि रेड कलर का आर बी सी उसमें होता नहीं है, ठीक है। प्लस कुछ प्रोटीन्स जो है लिम्फ में वो लैकिंग रहता है। सर्कुलेटरी सिस्टम आपका ओवर है। Vascular system of frog is well developed, close type, यहाँ से क्वेश्चन आ सकता है। Frogs have a lymphatic system भी होता है। Blood vascular system involves heart, blood vessels and blood. The lymphatic system is, उसमें रहेगा lymph, lymph channels, lymph nodes. Heart जो है एक मस्कुलर स्ट्रक्चर है, देखो मस्कुलर स्ट्रक्चर है और मायोजेनिक हार्ट है, मतलब जैसे ह्यूमंस में रहता है कि हार्ट का जो एक्साइट करने का स्ट्रक्चर है वो हार्ट की मसल से ही बना हुआ है, जिसको हम ऐसे नोड बोलते हैं। मायोजेनिक स्ट्रक्चर है बिल्कुल ह्यूमंस की तरह, जैसे ह्यूमन का हार्ट निकाल दोगे आप तो थोड़ी देर तक वो धड़कता रहेगा ह्यूमन की बॉडी के बाहर ही, क्योंकि उसका जो कॉन्ट्रैक्ट करने का सिग्नल है वो उसके अंदर ही जनरेट हो रहा है। वैसे ही frog का हार्ट भी आप निकाल दोगे तो थोड़ी देर तक धड़कता रहेगा क्योंकि मायोजेनिक हार्ट है, ऑटो एक्साइटेबल हार्ट है, जस्ट लाइक ह्यूमंस, ठीक है जी। It is situated in upper part of the body. It has three chambers, two atria and one ventricle, and covered by a membrane called pericardium. A triangular structure called sinus venosus joins the right atrium. It receives blood through major veins called vena cava. The ventricle opens into a sac-like conus arteriosus on the ventral side of the heart. The blood from the heart is carried to all parts of the body by the arteries. The vein collects blood from different parts of the body to the heart and form the venous system.
Special venous connections between liver and intestine as well as kidney and lower parts of the body are present. Former को बोलते हैं hepatic portal system, बाद वाले को बोलते हैं lateral, मतलब बाद वाला renal portal system. Blood में जो है प्लाज्मा और सेल्स हैं। आरबीसी जो रहेगा इरिथ्रोसाइट रहेगा, डब्ल्यूबीसी रहेगा, ल्यूकोसाइट्स रहेगा। आरबीसी जो रहेगा वो न्यूक्लिएटेड रहेगा और रेड पिगमेंट उसमें हीमोग्लोबिन भी रहेगा। Lymph is different from blood, इसके पास कुछ प्रोटीन्स और आरबीसी नहीं रहेगा। Blood carries nutrient, gases, water to the respective sites during the circulation. The circulation of blood is achieved by pumping of a muscular heart. Questions पे आ जाएंगे कि जी। Frogs आरबीसीज पढ़िए, एक मिनट में पानी ले लेती हूँ। बोलिए। Frogs R B Cs are enucleated like human R B Cs. A frog has well developed closed vascular system but does not have a lymphatic system. क्या सही है क्या गलत है, जल्दी बताएंगे। ये गलत है, न्यूक्लिएटेड आरबीसी रहता है। ये भी गलत है क्योंकि लिम्फेटिक सिस्टम भी रहता है। दोनों स्टेटमेंट इसका गलत हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। In frogs heart ventricle pours blood into, ventricle किसमें ब्लड पोर करता है? वेंट्रिकल किसमें? साइनस वेनोसस में तो वीनस ब्लड रहेगा, वो तो वेना कावा पोर करेगी उसमें ब्लड। वेंट्रिकल कॉनस आर्टेरियोसस में करेगा। In a frog's heart a dash structure called dash joins the right atrium. Right atrium से कौन ज्वाइन करता है और उसका शेप क्या रहता है? बोलिए जी। In frog's heart a triangular structure called dash joins the right atrium. Sinus venosus ही बोलते हैं उसको। Next question, which of the following is not present in frog regarding its vascular system? Which of the following is not present in frog regarding its vascular system? Vascular system क्या नहीं होता frog के vascular system में? चलिए, आरबीसी है ये, आरबीएस नहीं है। क्या न्यूक्लिएटेड आरबीसी होता है? होता है, तो हमें तो not present ढूंढना है। क्या रीनल पोर्टल सिस्टम होता है? होता है, हमें not present ढूंढना है। क्या क्लोज सर्कुलेटरी सिस्टम होता है? होता है, हमें not present ढूंढना है। कंप्लीट डबल सर्कुलेशन नहीं होता, कंप्लीट डबल सर्कुलेशन सिर्फ मैमल्स में और बर्ड्स में होता है। रेप्टाइल्स में और एम्फीबियंस में इनकम्प्लीट डबल सर्कुलेशन रहता है और जो पाइसिस रहता है उसमें सिंगल सर्कुलेशन रहता है। ये बातें आपको याद होना चाहिए।
Statement one two, frog R B C do not contain haemoglobin, frog R B C do not contain nucleus. कौन सा सत्य है इसमें से? मैम कोर्स कब स्टार्ट होगा बेटा? पांच जनवरी के आसपास आपका कोर्स जो है वो स्टार्ट हो जाएगा दो हज़ार चौबीस के बच्चों के लिए। Frog R B C do not contain haemoglobin गलत है, हीमोग्लोबिन होता है, रेड कलर का होता है frog का blood. Frog R B C do not contain nucleus ये भी गलत है, frog के आर बी सी में न्यूक्लियस भी होता है। दोनों ही स्टेटमेंट्स आपकी गलत हैं। उत्तर आपका दो बन गया। चलिए एक्सक्रीटरी सिस्टम में, एक्सक्रीटरी सिस्टम में frog के एक्सक्रीटरी सिस्टम में सिंपल है, दो बीन शेप किडनीज है, बीन शेप्ड रेडिश किडनीज, जो कि ब्लड पोर करेगा, जैसा कि ब्लड बनाया हुआ था इसमें आपके डायग्राम बनाते हैं, यहाँ पे हार्ट से एक ब्रांच आएगी यहाँ पे ब्लड लेके ऐसे, जो कि इस तरीके से किडनी में ब्लड पोर कर देगी अपना, ठीक है। किडनीज उसमें से जो नाइट्रोजनस वेस्ट है उसको रिमूव कर लेगी। नाइट्रोजनस वेस्ट जो है इनका यूरिया रहता है, तो basically frog is ureotelic. Urea और पानी को मिक्स करके frog यहाँ से इस ट्यूब्स में निकाल देगा यूरिन को। इन ट्यूब्स को यूरेटर्स कहते हैं, ठीक है। अब मैं इसमें यहाँ पे आपको एक बार थोड़ा सा मेल और फीमेल में डिफरेंस बता दूंगी, बट आप ध्यान से सुनिए। ये जो यूरेटर्स हैं ये ओपन होते हैं, इधर से ये आया रेक्टम, ठीक है, रेक्टम आया, फिर यहां से बना ये क्लोएका, ठीक है, ये बना आपका क्लोएका। तो बेसिकली क्लोएका में ऐसे पोर हो जा रहा है यूरिन, लेकिन यूरिन डायरेक्टली एक्सक्रीट आउट नहीं करता क्लोएका से। यहाँ पे एक स्टोरेज स्ट्रक्चर भी रहता है, जस्ट यहाँ पे जहाँ पे ओपनिंग हो रही है ना, जस्ट यहाँ पे जहाँ पे ओपन हुआ है, मैं थोड़ा और अच्छी तरीके से बना देती हूँ, दो मिनट। कुड़िए नी मेरे दिल विच बस जा, ऐसे ओपन हुआ मान लो, यहाँ पे यहाँ पे ओपन हुआ, ठीक है। जस्ट जहां पे ओपन हुआ है उसके जस्ट यहाँ पे नीचे एक ऐसे बाइलोब्ड स्ट्रक्चर रहता है ऐसे, तो यूरिन जो है वो यहां से रिलीज होके इसमें स्टोर हो जाता है, इसमें स्टोर हो जाता है, डायरेक्टली बाहर नहीं जाता है। इसको बोलते हैं हम यूरिनरी ब्लैडर। ये एक बाइलोब्ड स्ट्रक्चर है, दो लोब्स हैं इसके, थिन वॉल्ड स्ट्रक्चर है, ठीक है। बड़े काम की चीज है ये। जैसे frog की बॉडी में मान लो पानी की कुछ कमी कुमी हो जाए तो यहाँ से पानी एब्जॉर्ब हो जाता है under influence of different hormones. तो ये बेसिकली स्टोरेज ऑफ यूरिन के काम आता है।
सो आप समझ रहे हो, अगर यूरिन का हम पैसेज देखेंगे तो हम क्या बोलेंगे, पहले किडनीज में यूरिन बना यूरिया के साथ, फिर वो मूव किया इन ट्यूब से जिनको हम यूरेटर कहते हैं, ठीक है। फिर ये आया क्लोएका में, सीधा यूरिनरी ब्लैडर में नहीं आया, पहले क्लोएका में आया, फिर क्लोएका से यहाँ पे स्टोर होने चला गया, यूरिनरी ब्लैडर में स्टोर होने चला गया, फिर जब रिमूव होना तो यूरिनरी ब्लैडर से वापस आके फिर यहाँ से बाहर आया। तो it is kidney से यूरेटर, यूरेटर से क्लोएका, क्लोएका से यूरिनरी ब्लैडर, ठीक है, ये है बेसिकली। फिर यूरिनरी ब्लैडर से बाहर, फिर से क्लोएका, फिर बाहर। ये बेसिक सा इसका एक्सक्रीटरी सिस्टम है, ठीक है। अब क्या है एक्सक्रीटरी सिस्टम जो है, अब फीमेल्स में तो देखो ये चीज़ सिंपल रहती है। फीमेल्स में क्या रहता है, यहाँ पे ओवरीज रहती हैं, किडनी के पास यहाँ पे ओवरीज रहती हैं, मान लो यहाँ पे ओवरीज हैं, ऐसे बड़ी अजीब सी ओवरीज हैं, पत्ते जैसी, ठीक है। अब ये ओवरी क्यों बना रही है, तो रिप्रोडक्टिव सिस्टम का पार्ट है, लेकिन क्योंकि अब रिप्रोडक्टिव सिस्टम के साथ ही हम जनरली एक्सक्रीटरी सिस्टम पढ़ लेते हैं, तो मैं साथ में ही पढ़ा रही हूँ आपको, ठीक है। यहाँ पे ओवरी रहती है। अब ओवरी सिर्फ किडनी के ऊपर लगी होती है, इसका कोई कनेक्शन नहीं होता ओवरी का किडनी से। Ovary has no functional connection with kidney, connection with kidney. ये बेचारी सिर्फ ऊपर लगी होती है। फीमेल्स की अगर मैं बात करूं, मान लो मैं ये this is for female से, फीमेल की बात कर रहे हैं यहाँ पे, ठीक है। ये चुपचाप से अपनी यहाँ से ऐसे ट्यूब्स निकालती है और ये क्लोएका में ऐसे ओपन हो जाती है अलग से अपने, जब इसने एग रिलीज करने होते हैं, ऐसे आराम से, ऐसे बड़े प्यार से ऐसे ये क्लोएका में अपना एग रिलीज कर लेती है यहाँ से इन ट्यूब्स के थ्रू। ये कुछ नहीं छेड़ती एक्सक्रीटरी सिस्टम को, बिल्कुल इसका सेपरेट है एक्सक्रीटरी सिस्टम और इसका रिप्रोडक्टिव सिस्टम बिल्कुल सेपरेट है। इसको हम बोलते हैं ओविडक्ट। तो फीमेल के पास ओविडक्ट और यूरेटर दोनों सेपरेट रहता है, इसका excretory system and reproductive system बिल्कुल सेपरेट रहता है। तो इन फीमेल्स में यहाँ पे लिख रही हूँ ये चीज, excretory system and reproductive system are not connected. System are not connected. बिल्कुल सिंपल से आप देख पा रहे हो, एक्सक्रीटरी सिस्टम सेपरेट है, वो भी क्लोएका में ओपन हो रहा है, और रिप्रोडक्टिव सिस्टम बिल्कुल सेपरेट है, वो भी क्लोएका में ही ओपन हो रहा है, लेकिन through different pipes. Excretory system through ureter and reproductive system through oviducts. Male में there is a bit of haphazard. Male में अलग ही कुछ चल रहा है। मेल में ये टेस्टिस है, ये ट्यूब्स है जो कि यहाँ से थोड़ी सूजी हुई है और फिर यहाँ से ये ऐसे पतली है, and they are just opening like this.
ठीक है। And they are opening in of course cloaca, जैसे कि नॉर्मल में होता है। एंड यहाँ पे उनका भी यूरिनरी ब्लैडर है, ऐसे बाइलोब यूरिनरी ब्लैडर है उनका भी, ठीक है। अब यहाँ तक तो बात ठीक है, मेल में भी सेम ही है, मेल में भी सेम ही है। एक फर्क जो मेल में है वो ये है कि उसका स्पर्म ले जाने के लिए अलग से कोई ट्यूब नहीं है, यही ट्यूब स्पर्म ले जाने के लिए भी है और यूरिन ले जाने के लिए भी है, जस्ट लाइक ह्यूमंस। ह्यूमंस में भी स्पर्म और यूरिन के लिए एक ही ट्यूब रहती है, यूरेथ्रा। हालांकि इनको इसका ये जो है यूरेथ्रा नहीं बोलते इसको हम, लेकिन ट्यूब एक ही रहती है, ठीक है, कॉमन ट्यूब रहती है। मेल की टेस्टिस जो है वो येलोइश होती है, ओवल से शेप की होती है, ये अटैच्ड रहती हैं किडनी से, ऐसे करके एक फोल्ड से ये अटैच्ड रहती हैं, ऐसे ऐसे फोल्ड ऑफ पेरिटोनियम से। पेरिटोनियम अगर आपने ह्यूमन फिजियोलॉजी के मेरे लेक्चर्स देखे तो आपको पता है, नहीं पता तो आपने टेंशन नहीं लेना। पेरिटोनियम बेसिकली एक अंदर की एक लेयर होती है बेसिकली, ठीक है, एपिथेलियम की लेयर होती है। डबल फोल्ड ऑफ पेरिटोनियम से ये कनेक्टेड रहती है किडनी से, ठीक है। इस डबल फोल्ड ऑफ पेरिटोनियम को हम मेसोर्कियम कहते हैं। ये मैंने क्वेश्चन बनाया है, आपको ये वर्ड आना चाहिए। Mesorchium is nothing but double fold of an epithelium called peritoneum connecting testes to kidney. Ovary कुछ भी कनेक्टेड नहीं थी किडनी से, टेस्टिस हैं। अब इनका स्ट्रक्चरल कनेक्शन तो है ही, फंक्शनल कनेक्शन भी है। क्या फंक्शनल कनेक्शन है? यहां से स्पर्म लेके ऐसे कुछ ट्यूब्स निकलती हैं और वो ट्यूब्स कहीं भी और जाने के बजाय ऐसे टेस्ट इसमें घुस जाती हैं, किडनी में घुस जाती हैं ऐसे। ओ इससे टेस्टिस से स्पर्म लेके ट्यूब्स निकली और ये ऐसे घुस गई अंदर, किडनी के अंदर स्पर्म चला जा रहा है, ठीक है। इस ट्यूब्स को हम बोलते हैं वासा एफेरेंशिया। अब this is new and this is a part of reproductive system. ये एक्सक्रीटरी सिस्टम का पार्ट नहीं, एक्सक्रीटरी सिस्टम में वही है उसका भी, मेल का भी, kidney, ureter, cloaca, urinary bladder, सब कुछ सेम है। लेकिन मैं अब मैं रिप्रोडक्टिव सिस्टम करा रही हूँ आपको साथ में, और मैं बता रही हूँ कि कनेक्शन क्या है। और इस पे रिपीट क्वेश्चन है, ये रिपीट पी वाई क्यू है ऑफ neet कि ये कनेक्शन क्या है। ये स्पर्म लेके अंदर चला जा रहा है किडनी के, और यहाँ पे ये एक ऐसे करके एक ट्यूब है उसमें ओपन हो रहा है, ऐसे करके ट्यूब है जो कि अंदर की साइड है किडनी के, एंटीरियर पोर्शन पे ये ट्यूब है, ठीक है। इसमें, इस ट्यूब में ये सारी वासा एफरेंशिया ओपन हो रही है। इस ट्यूब का नाम है बिडर्स कैनाल। ये भी बच्चे बहुत कंफ्यूज करते हैं कि बिडर्स कैनाल कहाँ आया, तो बिडर्स कैनाल किडनी के अंदर वाली साइड पे है, तो ये सारा स्पर्म जो है वो बिडर्स कैनाल में डाल देते हैं, ठीक है। अब बिडर्स कैनाल से ये जो स्पर्म है वो बेसिकली ऐसे करके आगे इसमें जुड़ जाता है, इसमें जुड़ जाता है, यूरेटर में जुड़ जाता है, यूरेटर में जुड़ जाता है। लेकिन मेल के यूरेटर को यूरेटर नहीं कहते, मेल के यूरेटर को हम यूरिनोजेनिटल डक्ट कहते हैं। क्यों? मेल में ये एक तो स्पर्म लेके आ रहा है, साथ में यहां से ये यूरिन भी कलेक्ट कर रहा है, किडनी से ये यूरिन भी कलेक्ट कर रहा है, यूरिन भी कलेक्ट कर रहा है, तो यूरिन और स्पर्म दोनों इसमें जा रहा है। यहाँ से यहाँ से यूरिन भी कलेक्ट कर रहा है, यूरिन और स्पर्म दोनों जा रहा है यहाँ से, ठीक है। ये यूरिन वाली ट्यूब क्या है ये आपको नहीं पढ़ना क्या है, आपको बस ऐसा रखना है कि क्या वो है, यूरिन तो सीधा किडनी से बन रहा है और यूरिनोजेनिटल डक्ट में जा रहा है, ठीक है। स्पर्म पहले ओवरी इससे सॉरी टेस्टिस से बन रहा है, फिर वासा एफरेंशिया में जा रहा है जो कि दस से बारह होती है टोटल नंबर में, फिर वो जाती है बिडर्स कैनाल में, बिडर्स कैनाल जो है अल्टीमेटली इसमें ओपन हो जाती है इस ट्यूब में, जिसको हम यूरिनोजेनिटल डक्ट कहते हैं। पुरानी एनसीईआरटीज में यूरिनोजेनिटल डक्ट के ऊपर वाले पार्ट को सेमिनल वेसिकल करके दिखाया हुआ है, आपकी नई एनसीईआरटी में नहीं दिखाया हुआ है, ठीक है जी। सो, इसका रिप्रोडक्टिव और एक्सक्रीटरी सिस्टम जो है जॉइंट है मेल का। मेल के पास यूरेटर और स्पर्म के लिए दो अलग अलग नहीं है, वो यूरेटर ही उसका स्पर्म के लिए भी है, तो यूरिनोजेनिटल डक्ट बोल देते हैं। फीमेल्स के पास ऐसा नहीं है, उसके पास यूरेटर अलग है, ओविडक्ट अलग आ रहा है। फीमेल्स में ओवरी और किडनी का कोई कनेक्शन नहीं है। मेल्स में टेस्टिस और किडनी का पहले तो वो दोनों पेरिटोनियम से कनेक्टेड है, ठीक है, मेसोर्कियम से कनेक्टेड है, साथ में फंक्शनल कनेक्शन भी है। स्पर्म पहले किडनी में जा रहा है, किडनी से में बिडर्स कैनाल में जा रहा है और फिर यहाँ से यूरिनोजेनिटल डक्ट में जा रहा है। यूरिनोजेनिटल डक्ट में स्पर्म भी आ रहा है और यूरिन भी आ रहा है। अब आपको तो समझ में आ ही गया है, तो आपका तो रिप्रोडक्टिव सिस्टम भी साथ में ही खत्म हो गया एक्सक्रीटरी सिस्टम के साथ साथ। बताओ, एक्सक्रीटरी सिस्टम वेल डेवलप्ड है, दो किडनीज है, रेड बीन शेप, दो यूरेटर, एक क्लोएका, एक यूरिनरी ब्लैडर, जो कि यूरिनरी ब्लैडर वेंट्रल साइड पे है रेक्टम के। तो आप समझ रहे हो ना, ये अगर frog का ये ऐसे वाला पार्ट है और मान लो यहाँ क्लोएका है, तो आपका जो डाइजेस्टिव सिस्टम है वो घूम के यहाँ पे आ रहा है, ठीक है। ये रेक्टम हो गया, रेक्टम हो गया, और अच्छे से बना सकती हूँ मैं ऐसे, रुको, ये रेक्टम हो गया और यहाँ पे आपका क्लोएका हो गया, क्लोएका, ठीक है। तो आपका यूरिनरी ब्लैडर कहीं यहाँ पे है, वेंट्रल साइड पे है, ठीक है। यूरिनरी ब्लैडर रेक्टम के नीचे दबा हुआ है, ठीक है। यूरिनल जेनिटल डक्ट होता है, फीमेल frog में सेपरेट होता है, हमें पता है, ठीक है। पढ़ लेते हैं इसको। अब अब रिप्रोडक्टिव सिस्टम भी साथ में खत्म कर लेते हैं, कुछ बचा नहीं है करने के लिए। हमारा सिर्फ एक टॉपिक रह जाएगा उसके बाद, and we are done with this topic, ठीक है। चलो, elimination of nitrogenous waste is carried out by well developed, सारे के सारे सिस्टम्स वेल डेवलप्ड लिखे हैं, vascular well developed, excretory well developed, circulatory well developed, digestive well developed, reproductive well developed, हर चीज वेल डेवलप्ड है frog में। Excretory system consist of, excretory system में क्या आएगा? सिर्फ किडनीज आएगा, यूरेटर्स आएगा, क्लोएका आएगा एंड यूरिनरी ब्लैडर आएगा। These are compact dark Red bean like structures, kidney की बात हो रही है, little posteriorly in the body cavity on both sides of vertebral column. Each kidney is composed of several structural functional units called uriniferous tubules. Uriniferous tubule क्या होता है? अरे नेफ्रॉन का दूसरा नाम है। Two ureters emerge from kidney in male frogs. देखो ऐसे बोलते हैं कि मेल्स में तो यूरेटर्स होते ही नहीं, भैया यूरिनोजेनिटल डक्ट और यूरेटर इंटरचेंजेबल टर्म्स हैं, ठीक है। Two ureters emerge from kidneys of in the male frogs, the ureter act as urinogenital duct, तो यूरेटर ही यूरिनोजेनिटल डक्ट की तरह एक्ट कर रहे हैं, which opens in the cloaca. In females, the ureter and the oviducts open separately in the cloaca. The thin-walled urinary bladder is present ventral to the rectum, which opens into cloaca. Frog excretes urea, इसलिए वो ureotelic है। Excretory wastes are carried by blood into kidney where it is separated and excreted. अब मैं आपको ना, चलो एक बार ये क्वेश्चंस करो, फिर रिप्रोडक्टिव सिस्टम भी साथ में ही पढ़ लेते हैं, रिप्रोडक्टिव सिस्टम हमें पता है। चलो statement one two, Excretory system of frog consists of two kidneys, two ureters and two cloacas. Statement two, a frog has a single urinary bladder but two uriniferous tubules. बताएंगे जल्दी से, जल्दी से बताएंगे।
जल्दी से बताएंगे।
आवाज तो बढ़िया आ रही है। एक्सक्रीटरी सिस्टम भैया ये गलत क्या है, इसमें दो क्लोइकाज नहीं होते भैया, एक ही क्लोइका होता है। इसमें क्या है, दो यूरिनिफेरस ट्यूब्यूल्स थोड़ी भी होते हैं, यूरिनिफेरस ट्यूब्यूल्स तो नेफ्रॉन होता है, हर किडनी में मिलियंस ऑफ नेफ्रॉन्स होते हैं। यूरिनिफेरस ट्यूब्यूल मतलब नेफ्रॉन, वो तो मिलियंस एंड मिलियंस होते हैं हर किडनी में, ठीक है। मतलब अराउंड एक मिलियन तो ह्यूमन किडनी में ही भी होते हैं, तो मतलब frog में एक तो नहीं होगा ना। Both are incorrect. Second, then ureter acts as urinogenital duct in male frog, female frog, both one and two, none of the above. इसके बाकी बचे हुए क्वेश्चंस इसमें मैंने पचपन बनाए थे, पैंतीस के आसपास मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ। जो बाकी के बीस पच्चीस क्वेश्चंस हैं वो आपको टेलीग्राम पे मिल जाएंगे, ठीक है। सिर्फ मेल frog में होता है यूरिनोजेनिटल डक्ट, फीमेल में नहीं होता। Which of the following is not correct? जब भी neet में ऐसा क्वेश्चन आए, not correct को मार्क करना है, फॉल्स को मार्क करना है, ट्रू को मार्क करना है। According regarding urinary bladder of frog, not correct. बेटा खत्म हो गया। अन्नपूर्णा पूछ रही ma'am you will be completing it today itself. बेटा हो गया है, कुछ बचा ही नहीं है, सिर्फ ब्रेन पढ़ना है हमें, सब कुछ हो चुका है। थिन वॉल्ड होता है ये, ventral to rectum, present in both males and females, open into cloaca. नहीं जो सही है वो थिक वॉल्ड है। अभी उसका भी पढ़ लेते हैं, रिप्रोडक्टिव सिस्टम का भी पढ़ लेते हैं, आ जाओ फिर वापस आ जाएंगे इस पर।
ये आप रिप्रोडक्टिव सिस्टम देख पा रहे हैं, इसमें कोई आपको कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम में आप देख पा रहे हैं ये। अच्छा, टेस्टिस के ऊपर फैट बॉडीज लगी हुई है, इससे डरोगे तो नहीं? फैट बॉडीज कुछ नहीं है बेटा, वो फैट बॉडीज ही है, उनका जो नाम है वही है, वो फैट बॉडीज ही है वो, ठीक है। ये टेस्टिस है, ये आपको वासा एफरेंशिया नजर आ रही है, ठीक है। ये जो पर्पल कलर का नजर आ रहा है ये किडनी के ऊपर रखा हुआ एड्रिनल ग्लैंड है। इनका एड्रिनल ग्लैंड थोड़ा अलग शेप का होता है, जैसे हमारा तो ट्रायंगुलर सा होता है ना, किडनी के ऊपर रखा होता है, ऐसे लंबा सा है, ठीक है। ये बिडर्स कैनाल है बेटा अंदर की साइड, ये देख रहे हो ऐसे ऐसे जो दिखाई हुई है, ये वासा एफरेंशिया है जो ऐसे ऐसे जा रही है, वासा एफरेंशिया है। ये बिडर्स कैनाल है, ठीक है। ये आपका यूरिनोजेनिटल डक्ट है जो यहाँ पे सेमिनल वेसिकल भी मार्क किया हुआ है पुरानी बुक्स में, और ये क्लोइका में ओपन होगी, इसमें कोई दिक्कत तो नहीं है, ये क्लियर है बेटा? इसका तो बिल्कुल ही क्लियर है। देखो ये अजीब सी जो है ये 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 ओवरी है, लेकिन कोई फंक्शनल कनेक्शन नहीं है किडनी के साथ। और ये ओविडक्ट यहाँ पता नहीं क्या करने गई है, वहां तो नहीं ओवर मिलेगा, चलो लेकिन बना दी कोई बात नहीं, यहाँ बनाओ नीचे तुम प्यार से, लेकिन ऊपर बनाई एनसीईआरटी में कोई बात नहीं। ये ओविडक्ट है, ये यहाँ से लेके जा रही है और यहाँ से किडनी से यूरेटर बिल्कुल अलग है, सेपरेट है। क्लियर ये दोनों डायग्राम्स आपको? आ जाओ रिप्रोडक्टिव सिस्टम पे पहले कंप्लीट करो। ये आपको सब पता है, ये आपको सब पता है, ये आपको सब पता है, सब पता है, सब पता है। एनसीईआरटी पढ़ा रही हूं मैं आपको। Frogs have well organized male and female reproductive system. Male reproductive organs consist of a pair of yellowish, जो टेस्टिस है, ये भी क्वेश्चन डाल दूंगी मैं तो, मेरे को कोई फर्क नहीं पड़ता। Yellowish ovoid testis which are found adhered to the upper part of the kidney, adhered मतलब चिपकी हुई है, by a double fold of peritoneum called mesorchium. Vasa efferentia जो है वो दस से बारह है इन नंबर टोटल में, ठीक है। भैया मैं ये कहीं से पढ़ने की कोशिश करती कि दस से बारह टोटल है या ये एक साइड की है, तो ऐसा मुझे इंटरनेट पर डेटा नहीं मिला, दस से बारह ही मिल रहा है, तो टोटल आपने दस से बारह ही माननी है। They enter the kidneys on their side and opens into Bidder's canal. Finally, it communicates with the urinogenital duct that comes out of the kidneys and opens into the cloaca. The cloaca is a small median chamber that is used to pass fecal matter, urine and sperm to the exterior. And even ovum. Ovum क्यों लिखा, लड़कियों को equal भागीदारी दो। The female reproductive organs include a pair of ovaries. The ovaries are situated near kidneys and there is no functional connection. ठीक है। A pair of oviduct arising from the ovaries open into the cloaca separately. A mature female जो है वो पच्चीस सौ से तीन हज़ार ओवा ले कर सकती है। Fertilization is external, takes place in water. Development involves a larval stage called tadpole. Tadpole undergoes metamorphosis to form adult. Frogs जो है ह्यूमंस के लिए बेनिफिशियल हैं क्योंकि वो इंसेक्ट्स को खाते हैं और इंसेक्ट्स हमारी क्रॉप्स को खाते हैं, तो हमारी क्रॉप्स बच जाती है उनकी वजह से। Frogs are beneficial for mankind because they eat insects and protect the crop. Frogs maintain ecological balance क्योंकि भैया हर स्पीशी इकोलॉजिकल बैलेंस बना रही है, क्योंकि भैया फूड चेन का, फूड वेब का तो पार्ट है ही है ना। Because these serve as important link of food chain, <laughs> food web in the ecosystem. In some countries muscular legs of frogs are eaten as food by man. I think Korea Korea में, चाइना चुना में खाते हैं, I am not sure. मैंने वीडियोस तो देखी हैं, जैसे कुछ वीडियोस होते हैं ना जो हम ऐसे चिड़ चिड़ के देखते हैं, हाय क्या है हाय क्या है, फिर भी हम उन्हें देखते हैं। तो फ्रॉग्स की लेग्स, जिंदा फ्रॉग्स भी मिल जाते हैं, फिर वो घर में जाके पका लेते हैं। हम लोग तो नहीं, इंडिया में तो नहीं खाते हैं। तो तीन फ़ायदे बता दिए, एक तो तुम्हारे लिए फ्रेंड ऑफ ह्यूमन बींग्स हैं क्योंकि हमारी क्रॉप्स बचा रहे हैं इंसेक्ट से। Then दूसरा इकोलॉजी, इकोलॉजिकल बैलेंस बना रहे हैं क्योंकि फूड चेन का पार्ट है। एंड तीसरा फूड के लिए काम आते हैं कहीं कहीं पे। रिप्रोडक्टिव सिस्टम के क्वेश्चंस करो चलो। A male frog's testes are found adhered to upper part of kidney by a single fold of peritoneum, a double fold of peritoneum, mesorchium, both two and three. जल्दी बताएंगे। किसको ब्लॉक कर दिया मैंने? <laughs> कोई कह रहा था ब्लॉक this comment, गलती से ब्लॉक ही कर दिया शायद मैंने किसी को। डबल फोल्ड ऑफ पेरिटोनियम जिसको मेसोर्कियम कहते हैं, आंसर हो गया टू एंड थ्री। मैम आपका ऑनलाइन बैच कहाँ और कैसे लेना है बेटा, इसके लिए मैं स्पेशली सेशंस बनाऊंगी कि मेरा ऑनलाइन बैच आपको कहाँ और कैसे लेना है। मेरी ऐप है, ठीक है, ऐप का नाम है NEET with us, NEET with us, जो कि मैं जल्दी ही लॉन्च करने वाली हूँ। एक दो दिन के अंदर वो लॉन्च हो जाएगी। लॉन्च करने पे मैं अलग से सेशन लूँगी और मैं बताऊंगी कि आप कैसे कैसे करके मेरा बैच ले सकते हैं, बैच कब से शुरू है, क्या उसका प्राइस रहेगा, क्या क्या आपको उसमें मिलेगा। A male frog, in a male frog vasa efferentia enter the dash and opens into dash. In male frog vasa efferentia enters the bladder और किडनी के बीच में वो है किडनी ब्लैडर, अरे ब्लैडर नहीं है यार ये, सॉरी ब्लैडर नहीं है ये, किडनी किडनी है दोनों जगह। Enters the kidney and opens into dash, ठीक है जी। वासा एफरेंशिया जो है किडनी में एंटर करती है ऐसे and opens into Bidder's canal, ठीक है, Bidder's canal, kidney and Bidder's canal. Next, in a female frog oviducts connect, oviduct किस किस को कनेक्ट करती हैं फीमेल frog में? क्लोएका और ओवरी को कनेक्ट करेंगी ओविडक्ट इस तरीके से, क्लोएका, ठीक है जी, बढ़िया, बहुत बढ़िया। In a male frog cloaca is a small chamber that is used to pass, cloaca से क्या क्या पास हो सकता है?
फीकल मैटर भी होता है, यूरिन भी होता है, स्पर्म भी होता है, सब कुछ पास होएगा। क्लोइका ही इकलौती एक्सटर्नल ओपनिंग है भैया, जहां से कोई भी चीज अगर आपको पास करनी है तो आप वहीं से पास करेंगे, ठीक है। चाहे वो फीकल मैटर हो गया, चाहे वो यूरिन हो गया, चाहे वो आपका गैमीट्स हो गए, मेल एंड फीमेल गैमीट्स हो गए, ठीक है। देखो मेल और फीमेल गैमीट्स का क्लोइका तक पहुंचने का रास्ता अलग अलग है, लेकिन पहुंचते वो क्लोइका में ही है। Dash opens into cloaca of a female frog. Female frog के क्लोइका में क्या क्या ओपन हो रहा है? फीमेल frog के क्लोइका में क्या क्या ओपन हो रहा है? ये फीमेल frog का frog का क्लोइका है, इसमें यूरेटर अलग ओपन हो रहे हैं, इसमें ओविडक्ट अलग ओपन हो रहे हैं, क्योंकि इसका ओविडक्ट और यूरेटर अलग रहता है, प्लस इसमें रेक्टम अलग ओपन हो रहा है, है ना। एलिमेंट्री कैनाल, बिडर्स कैनाल हमारे पास होता ही नहीं, दो ओविडक्ट्स, दो यूरिनोजेनिटल डक्ट भी नहीं होता, मेल्स में होता है सिर्फ, और एलिमेंट्री कैनाल। तो one two and four, one two and four. समझ में आ गया कैसे किए? मैम प्राइस सस्ता रखना अनअकैडमी महंगा था, मैम प्राइस सस्ता रखना अनअकैडमी। बेटा आ, इतना सस्ता रखूंगी मैं प्राइस कि आप लोगों का दिल खुश हो जाएगा और मेरा भी दिल खुश हो जाएगा। Statement one two, fertilization is internal in frog, tadpoles undergo metagenesis to form form adult frogs. कौन सा सही है कौन सा गलत है? फैमिली कराऊंगी बेटा, यूट्यूब पे ही कराऊंगी। Fertilization is internal in frog गलत है, ये एक्सटर्नल रहता है, पानी में फर्टिलाइजेशन रहता है। Tadpole undergoes metastas sorry metamorphosis to form, metagenesis तो भैया नाइडेरिया में मिलता है ना, दोनों गलत है, ये दोनों इनकरेक्ट है। किसने सोचा कि करेक्ट है ये? <laughs> सेकंड वाला statement, assertion reason, frogs are beneficial to mankind, सही बात है। Frogs eat insects and protect crops, सही बात है, और ये इसका रीजन भी है, तभी तो बेनिफिशियल है। तो आंसर क्या हो गया? देखो ये एजर्शन रीजन ऐसा है जिसका रीजन भी बन रहा है, because लगा के देखो बीच में, frogs are beneficial to mankind because frogs eat insect and protect crops. First. चलो लास्ट टॉपिक बेटा, P Y Q, P Y Q करते हैं, लास्ट टॉपिक करो पहले, फिर पीवाईक्यू कराती हूँ आपको मैं। कुड़िए नी मेरे दिल विच वस जा। Last topic control and coordination, उसके बाद खत्म, उसके बाद पीवाईक्यू करेंगे and you are done with frog. चलिए, कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन ह्यूमंस में भी और फ्रॉग्स में भी दो सिस्टम से होता है, nervous system and endocrine system.
Nervous system, endocrine. Endocrine system के बारे में कुछ भी नहीं दिया हुआ है, तो हमें भी उतना ही पढ़ना है जितना दिया हुआ है। नर्वस सिस्टम के बारे में दिया हुआ है। नर्वस सिस्टम के बारे में पहला जो दिया हुआ है, कहा है कि यार ब्रेन जो होता है frog का, कुछ कुछ ह्यूमन ब्रेन जैसे ही है, ठीक है। ब्रेन ऐसे ब्रेन रहेगा frog का, उसके ऊपर एक ऐसे बोन का डब्बा रहेगा जिसको हम क्रेनियम बोलेंगे। अच्छा नहीं बना, रुको, क्रेनियम बोनी बॉक्स रहेगा, ठीक है। लास्ट में यहाँ पे हाइंड ब्रेन रहेगा ऐसे, ठीक है। यहाँ पे एक छेद रहेगा जैसे ह्यूमंस में रहता है, बिल्कुल ऐसे फोरामन मैग्नम। क्रेनियम में एक छेद रहेगा फोरामन मैग्नम। फोरामन मैग्नम से ये मेड्यूला ऑब्लोंगेटा ऐसे नीचे निकल आएगा, बिल्कुल जैसे ह्यूमंस में होता है। ये जो लास्ट पार्ट है ये मेड्यूला है बेसिकली, बिल्कुल ह्यूमंस में जैसे होता है। ह्यूमंस का लास्ट पार्ट यहाँ पे मेड्यूला रहता है ना, हाइंड ब्रेन का पार्ट मेड्यूला रहता है, मेड्यूला नीचे निकल आता है फोरामन मैग्नम से, तो ये स्पाइनल कॉर्ड बन जाता है। तो स्पाइनल कॉर्ड बिल्कुल वैसे जैसे हमारे पास है। और then spinal cord को प्रोटेक्ट करने के लिए यहाँ पे वर्टिब्रल कॉलम रहता है, वर्टिब्रल कॉलम बिल्कुल जैसे ह्यूमंस में रहता है। तो frog का ब्रेन भी एक बोनी बॉक्स से कवर्ड होता है जैसे ह्यूमंस का होता है, जैसे क्रेनियम कहते हैं। एंड then frog की स्पाइनल कॉर्ड भी वर्टिब्रल कॉलम से कवर्ड होती है जैसे ह्यूमंस की होती है। और ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड कनेक्टेड है, उसका मेड्यूला ही आगे जाके स्पाइनल कॉर्ड बन जाता है जैसे ही वो फोरामेन मैग्नम से बाहर निकलता है। ये बेसिक बिल्कुल ऐसा ही, ये बिल्कुल ऐसा ही है जैसे कि ह्यूमंस में। Then nervous system में ब्रेन का स्ट्रक्चर थोड़ा अलग, मतलब पहले तुम्हें थोड़ा सा ब्रेन का स्ट्रक्चर बाद में कराती हूँ, पहले इधर देखो। बिल्कुल ह्यूमंस की तरह ब्रेन जो नर्वस सिस्टम है वो दो पार्ट में डिवाइडेड है, central nervous system and peripheral nervous system. Central nervous system में दो पार्ट्स आते हैं जो बॉडी के सेंटर में आता है, ब्रेन प्लस स्पाइनल कॉर्ड। बिल्कुल ह्यूमंस की तरह जो ब्रेन से नर्व्स निकलती है और स्पाइनल कॉर्ड से नर्व्स निकलती हैं उससे पेरिफेरल नर्वस सिस्टम बनता है। तो इसमें basically cranial plus spinal nerves आएगा, बिल्कुल ह्यूमंस की तरह। एक फर्क यह है कि हमारी क्रेनियल नर्व्स बारह होती हैं, इनकी क्रेनियल नर्व्स दस पेयर होती हैं। हमारी बारह पेयर होती है, इनकी दस पेयर होती हैं। इनके ब्रेन से जो नर्व्स निकल रही होती है वो दस पेयर रहती है, हमारी बारह पेयर रहती है, ठीक है। ये बहुत बड़ा डिफरेंस है, क्वेश्चन आ सकता है इसमें दस पेयर में, ठीक है। पेरिफेरल नर्वस सिस्टम जैसे हमारा होता है बिल्कुल वैसा है, autonomic nervous system and somatic nervous system. Autonomic nervous system फिर से डिवाइडेड है सिंपैथेटिक और पैरासिम्पैथेटिक में, बिल्कुल जैसे हमारा है।
ये ह्यूमंस में डिटेल में पढ़ेंगे इसलिए यहाँ पे मैं डिटेल में नहीं पढ़ा रही हूँ, बिल्कुल ह्यूमंस की तरह इसका डिवीजन है। तो एक तो आपको डिवीजन याद रखना है कि जैसे ह्यूमंस का डिवीजन है वैसे ही इसका डिवीजन है, frog का डिवीजन है। एक चीज़ जो डिफरेंस है वो ये है क्रेनियल नर्व्स का डिफरेंस है, ठीक है। क्रेनियल नर्व इसकी दस पेयर होती है, अपनी बारह पेयर होती है, ये आ सकता है neet में क्वेश्चन। Then हमने कवरिंग्स याद रखनी है, ब्रेन की कवरिंग क्रेनियम, स्पाइनल कॉर्ड की कवरिंग वर्टिब्रल कॉलम, बिल्कुल ह्यूमंस की तरह है, ठीक है। Then दोनों में कनेक्शन है, फोरामेन मैग्नम से जब मेडुला ऑब्लोंगेटा बाहर आएगा तो स्पाइनल कॉर्ड बन जाएगा। Then brain के कुछ पार्ट्स बोले हुए हैं जो कि रट्टा मार लो क्योंकि ये लर्न करने आएंगे, ठीक है। एंडोक्राइन सिस्टम में सिर्फ एनसीईआरटी में इतना दिया कि भैया वेल डेवलप्ड एंडोक्राइन सिस्टम है, वेरियस हार्मोन्स रिलीज कर रहे हैं, कुछ नहीं बताया हुआ कौन क्या कहाँ, कुछ नहीं। वो कह रहे पिट्यूटरी वेल डेवलप्ड है, थायराइड है, पैराथायरॉयड है, थाइमस है, प्रोमिनेंट ग्लैंड्स हैं बेसिकली, ये पीनियल बॉडी है, पैंक्रियाटिक है, एड्रीनल्स हैं, ठीक है, गोनेड्स हैं, पैंक्रियाटिक आइलेट्स जैसे अपनी होती हैं, आइलेट्स ऑफ लैंगरहैंस होती हैं जिनसे इंसुलिन और ग्लूकागॉन रिलीज होता है, बिल्कुल इनका भी वैसे होता है। कुछ नहीं इसमें मत्था मारना, सारे प्रोमिनेंट ग्लैंड्स हैं ये, ठीक है। Then neural system वही है, C N S P N S है, पी एन एस में सिंपैथेटिक पैरासिम्पैथेटिक रहेगा, दस पेयर है, ये है, ये अपने को पता है। चलो ब्रेन के पार्ट्स याद करने, ये क्वेश्चन आ सकता है। देखो अब तुम लोगों को पता है, अपने भी ऐसे होता है, fore brain, mid brain, hind brain होता है। अपने फोर ब्रेन में क्या रहता है, इतना बड़ा बड़ा सेरिब्रल हेमिस्फेयर रहता है, ऐसे दो सेरिब्रल हेमिस्फेयर रहते हैं, सेरिब्रल हेमिस्फेयर रहते हैं फोर ब्रेन में, इनके भी रहते हैं, ठीक है। अपने यहाँ पे ऐसे डायनसेफेलॉन रहता है, इनका भी रहता है, डायनसेफेलॉन रहता है, इनका भी रहता है। जो एक नई चीज है जो हम नहीं पढ़ते अपने ब्रेन में, सिलेबस में नहीं है हमारे, ऑल्फैक्टरी लोब्स इनका फोर ब्रेन का पार्ट है, ये रट्टा मारना है। फिर जैसे हमारा मिड ब्रेन रहता है, इनका भी मिड ब्रेन रहता है। यहाँ पे मिड ब्रेन में हमारे जो ह्यूमंस में हम पढ़ते हैं कॉर्पोरा क्वाड्रिजेमिना पढ़ते हैं जो हमारे उसमें, इनका कुछ अलग दिया हुआ है, ऑप्टिक लोब्स दिया हुआ है, ये हम अपने नहीं पढ़ते होते, इनका ये सेपरेट है, दो लोब्स दी हुई है, रट्टा मारना है कौन सा किसमें है, ऑप्टिक लोब्स एंड ऑल्फैक्टरी। देखो जिसका नाम बड़ा है वो बड़े नाम वाले में, फोर ब्रेन लंबा नाम है, मिड ब्रेन छोटा नाम है, इसमें तीन ही लेटर्स हैं, ब्रेन तो सेम ही है, मिड और फोर में फोर लंबा है तो उसमें ऑल्फैक्टरी लोब है, ऑल्फैक्टरी में लंबा है, ठीक है, ऑप्टिक में कम है तो मिड में भी कम है, दोनों छोटे छोटे वाले साथ है, तो मिड ब्रेन में ऑप्टिक लोब्स रहेगा। कहाँ है कैसा है कुछ नहीं लर्न करना। फिर अपना हाइंड ब्रेन आ जाता है इधर, यहाँ पे अपना मेडुला आ जाता है, यहाँ पे सेरिबेलम आ जाता है, इनका भी ऐसे आ जाता है, ठीक है। सेरिबेलम रहेगा इनका, मेडुला ऑब्लोंगेटा रहेगा, ये सेरिबेलम है, मेडुला रहेगा, यही मेडुला मैंने बताया जैसे फोरामेन मैग्नम से पास हो जाएगा यहाँ पे स्पाइनल कॉर्ड बन जाएगा।
सिर्फ रट्टा क्या मारना है, कौन सी लोब किसमें है, बाकी सब ह्यूमन जैसा है। फोर ब्रेन में है सेरिब्रल हेमिस्फीयर, ये भी अपन डिटेल में ह्यूमंस में पढ़ेंगे, frog का अपन कोई डिटेल नहीं करना। Cerebral hemisphere, diencephalon plus olfactory lobes, mid brain में ऑप्टिक लोब्स। अब मिड ब्रेन में कुछ तो पढ़ना पड़ेगा ना यार, कोई तो करो। हाइंड ब्रेन में मत डाल देना यार, ये हाइंड ब्रेन में अलग से है, सेरिबेलम दिया हुआ है, मेडुला दिया हुआ है, प्लीज लोब्स मत डाल देना कुछ भी उसमें। Then हमारे पास इसके frog के पास है वेल डेवलप्ड सेंसेस बहुत सारी चीज़ों के लिए, जैसे टच के लिए इसके पास सेंसरी पैपिला रहेगा, टेस्ट के लिए इसके पास टेस्ट बड्स रहेगा, स्मेल के लिए इसके पास नेजल एपिथेलियम रहेगा, विजन के लिए इसके पास दो मोटी मोटी बल्जिंग आईज रहेंगी, simple eyes, they are not compound eyes. Compound eyes आपको कॉकरोच में मिलती है। कंपाउंड आईज में क्या रहता है, एक ही चीज़ की बहुत सारी इमेज बनाती है आई, ठीक है, फिर उस इमेज को जोड़ के कंप्लीट इमेज बनती है, ठीक है, मोजाइक विजन बोलते हैं इसको। सिंपल आईज में एक ही विजन रहता है, एक ही सॉरी एक ही इमेज बनता है किसी भी ऑब्जेक्ट का। तो हमारी ह्यूमंस की भी सिंपल आईज है, इनकी भी सिंपल आईज है, ठीक है। और हियरिंग में बेटा जो मैंने बताया था आपको, ऐसे करके ये आपकी आंख है, यहाँ पे ऐसे ऐसे बस ये आपको ईयर ड्रम नजर आएगा, टिम्पेनम, और इसके अंदर है ईयर सारा, ऐसे ऐसे अंदर अंदर ईयर है, बाहर कोई ईयर नहीं है, external ear absent, internal ear well developed है इसका। आई सिंपल हो गया, एक ही यूनिट पोजेस करती हैं, ठीक है जी। जैसे कॉकरोच की आई जो है बहुत सारे ओमेटीडियम नाम के यूनिट्स को करती है, कितना, एक आंख में दो हज़ार ओमेटीडियम होता है, बहुत सारी यूनिट्स होती हैं, वो अलग अलग इमेज बनाती हैं उस उस एक इमेज की, एक ऑब्जेक्ट की, ठीक है। अपनी कोई ऐसे ओमेटीडियम नहीं होता, एक सिंगल यूनिट होती है हमारी आई, वैसे ही frog की होती है, ठीक है, ठीक है, ये पढ़ ले। System of control and coordination is highly evolved, it includes both neural system and endocrine system. The chemical coordination, chemical coordination हमेशा हार्मोन से आती है, एंडोक्राइन सिस्टम से आती है, ठीक है। Hormones which are secreted by endocrine glands, prominent endocrine glands कौन कौन से हैं? पिट्यूटरी है, पिट्यूटरी जैसे अपना पिट्यूटरी है, थायराइड है, अपना पैराथायराइड है, अपना थाइमस है, पीनियल ग्लैंड है, पैंक्रियाटिक आइलेट्स हैं, एड्रीनल्स हैं, इवन गोनेड्स हमारे भी एंडोक्राइन होते हैं, ठीक है। Nervous system is organised into central nervous system जिसमें ब्रेन एंड स्पाइनल कॉर्ड आ गया, पेरिफेरल नर्वस सिस्टम जिसमें क्रेनियल एंड स्पाइनल नर्व्स आ गई, और फिर पेरिफेरल जो है वो ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम में आ गया जिसमें सिंपैथेटिक एंड पैरासिम्पैथेटिक आ गया। दस पेयर हैं क्रेनियल नर्व्स के इनके पास। Brain is enclosed in a bony structure called cranium. Brain is divided into forebrain, midbrain, hindbrain. Forebrain में क्या क्या आता है ये तुम्हें तंग कर सकता है पेपर में। पेयर्ड सेरिब्रल हेमिस्फीयर आ गया, अनपेयर्ड डायनसेफ्लॉन आ गया, मिड ब्रेन जो है आपका ऑप्टिक लोब्स आ गया, ये तंग कर सकता है आपको, मिक्स कर सकते हैं पेपर में। Hind brain consist of cerebellum and medulla oblongata. Medulla oblongata passes out through foramen magnum and continues into spinal cord which encloses the vertebral column. Please do the questions. Prominent endocrine gland found in frog is R. फिर पीवाई क्यू करते हैं, क्लास खत्म करते हैं, अगले दस मिनट में क्लास खत्म हो जाएगी बेटा।
अरे दो ही कंपाउंड आईज हैं कॉकरोच में, दो कंपाउंड दो सिंपल आईज होती हैं। सिंपल ही ऑसिलाई रहता है उसमें। <laughs> एक बच्चे पूछे आपने जो कान में मैम पहना है इसे झुमका बोलेंगे या बाली? इसे झुमका बोलेंगे। जो बाली होती है वो सर्कुलर होके शुरू आगे से ऐसे और पीछे तक वो ऐसे जाएगी। बाली ऐसे गोल में ऐसे रहेगी। ये गोल में है लेकिन ये सिर्फ सामने से निकल रही है। ये भी neet में क्वेश्चन आएगा, नोट कर लो बेटा। <laughs> देखना कहीं रह ना जाए, पेन एंड पेपर दो जरा नोट कर लूं। प्रोमिनेंट एंडोक्राइन ग्लैंड्स सभी रहते हैं ना, all of the above. Statement one two, ten cranial nerves arise from brain of a frog. A frog lacks cranium to protect its brain. क्या सही है क्या गलत है? मैम आप सब्सक्रिप्शन प्राइस अप्रॉक्स कितना रखोगे? फर्स्ट दस सब्सक्रिप्शन लेने वालों को फ्री देना। चलो सोचते हैं बेटा इस बारे में। ये सही है कि गलत है? ये गलत है, दस पेयर है भाई, मुझे पता था बच्चे गलत करेंगे, इसलिए क्वेश्चन बनाया है कि तुम आंखें खोल के क्वेश्चन देखना शुरू कर दो, इसलिए तो क्वेश्चन बनाया है। ये भी गलत है, क्रेनियम होता है उसमें। Both statement one two are incorrect. In frog's brain optic lobes are a part of, optic lobe किधर रहेगा? Forebrain, midbrain, hindbrain, cerebral hemisphere. I O S पे पहले नहीं लॉन्च होगा बेटा, पहले एंड्रॉयड पे लॉन्च होगा ऐप आपका। देखो मैं खुद गलत करने वाली थी। ऑप्टिक लोब जो है वो छोटा है, नाम मिड ब्रेन में रहेगा, और ऑल्फैक्टरी लोब पूछता तो मैं फोर ब्रेन में बोल देती। Hind brain of frog consists of, hind brain में क्या क्या रहेगा? हाइंड ब्रेन में क्या क्या रहेगा? क्रैश कोर्स लाइव रहेगा बेटा, सब कुछ लाइव रहेगा, सिर्फ मेडुला रहेगा। चलिए, in frog brain and spinal cord are not connected as there is no foramen magnum. Frog possesses a vertebral column to protect the spinal cord. ये गलत है, दोनों कनेक्टेड रहते हैं और ये सही है, वर्टिब्रल कॉलम रहता है। तो पहला गलत और दूसरा सही, मतलब फोर्थ ऑप्शन। चलिए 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 लास्ट क्वेश्चन है ये, चलिए कीजिए। Internal and external ears are well developed in frog. In frog, ear is an organ of hearing as well as balance.
सब कुछ एनसीईआरटी में है, कोई भी क्वेश्चन आउट ऑफ एनसीईआरटी मैंने नहीं बनाया है बेटा। ये गलत है, एक्सटर्नल ईयर्स होते ही नहीं frog में, और ये एनसीईआरटी की लाइन है, शायद मेरे से वो मिस हो गई थी, लास्ट की दो तीन लाइन शायद मिस हो गई थी। ये सही है, बैलेंस और हियरिंग दोनों, इक्विलिब्रियम और हियरिंग दोनों का ही ये स्ट्रक्चर वो होता है organ. Statement two correct, statement one incorrect. ठीक है जी, चलिए कुछ पीवाईक्यूज करें और ये क्लास खत्म करें उसी के साथ। दो हज़ार सत्रह में ये बड़ा ही अजीब सा क्वेश्चन आया था। I don't like this question but still let's do it. Select the correct route for the passage of sperm in male frogs. Ecology जब करेंगे तो बेटा बता देंगे आपको। टेस्टिस से शुरू होगा, फिर वासा एफरेंशिया में जाएगा, तो बिडर्स कैनाल वाला तो पहले ही खत्म हो गया। वासा एफरेंशिया से किडनी और बिडर्स कैनाल दोनों ही बोल सकते हैं, किडनी में जा रहा है, किडनी से बिडर्स कैनाल में जा रहा है, ठीक है। ये तो गलत हो ही गया है ना। किडनी से Bidder's canal, vasa efferentia, Bidder's canal, ureter cloaca, Bidder's canal. देखो कुछ एक टाइपिंग मिस्टेक भी है मेरे ख्याल से इसमें, कुछ टाइपिंग मिस्टेक भी रहेगा इसमें, क्योंकि ये सही है। टेस्टिस से vasa efferentia, kidney, Bidder's canal, ये शायद टाइपिंग मिस्टेक है, कंफ्यूजन ये दो उसमें हुई थी, ये इसमें कुछ टाइपिंग मिस्टेक है, मिस्टेक है, थ्री नहीं है, इसका आंसर वन दिया हुआ है, ठीक है। तभी तो मैं कह रही हूँ मुझे क्वेश्चन पसंद नहीं है। ये भी बन सकता है, यूरिया इतना सही नहीं है क्योंकि यूरेटर जेनिटल नहीं बोलते, यूरिनोजेनिटल डक्ट बोलते हैं। ये भी बन सकता है क्योंकि वासा एफरेंशिया से किडनी में जाता है, किडनी से सेमिनल वेसिकल में जाता है जो ऊपर वाले को बोलते हैं, ये भी बन सकता है। और इसमें मेरे ख्याल से कोई टाइपिंग मिस्टेक है। क्वेश्चन भले ही कैसा भी हो, तुम्हें आंसर पता है ना कि सही क्या है। पहले टेस्टिस से आएगा, वासा एफरेंशिया में आएगा, किडनी में एंटर करेगा, फिर बिडर्स कैनाल में आएगा, ठीक है, बिडर्स कैनाल से यूरिनोजेनिटल डक्ट में जाएगा। आपका ऑप्शन ये आना चाहिए था। अब जैसा दो हज़ार सत्रह में ये लेवल है क्वेश्चन का, अब ऐसा लेवल नहीं आएगा। अब क्वेश्चंस बहुत बेटर हो गए, गलतियां बहुत कम होती हैं क्वेश्चन पेपर में, ठीक है। आपको डरने की जरूरत नहीं है, जस्ट because इस क्वेश्चन में मिस्टेक है, ऐसा नहीं होगा कि आपको दो हज़ार चौबीस में भी मिस्टेक आएगा, ऐसा कुछ नहीं होने वाला। You will get a very clear cut question and you will know the clear cut answer to every question after watching this class. That is my promise to you. You don't have to worry about anything.
Frog's heart when taken out of the body continues. अब देखो ये आपको बहुत पुराने ही क्वेश्चन मिल रहे हैं, ठीक है, तो आपने डरना नहीं है, अभी और पीछे जाओगे थोड़ा और अजीब से क्वेश्चन आएंगे। Continues to beat for some time, अगर frog का हार्ट आपके दिल से उसके बॉडी से निकाल दिया जाए तो भी वो धड़कता रहता है, उसका क्या रीजन है? ये तो कोई रीजन नहीं हुआ, ये तो कोई रीजन नहीं हुआ, कोरोनरी सर्कुलेशन होएगा ऑब्वियसली उसके हार्ट में। Frog जो है वो मायोजेनिक है, ठीक है, उसका जो सोर्स ऑफ कॉन्ट्रैक्शन है वो उसी के अंदर ही है, मसल के अंदर ही है, और ऑटो एक्साइटेबल है। Three and four is the correct answer, ठीक है। You are welcome osmium. दो हज़ार बारह, compare to those of humans the erythrocyte in frogs are, कैसा रहता है frog का erythrocyte as compare to humans? Without nucleus नहीं रहता, ठीक है, nucleated and with haemoglobin, nucleated and without haemoglobin, nucleated and with haemoglobin रहता है। दो हज़ार ग्यारह का क्वेश्चन है, frog differ from humans in possessing, frogs कैसे अलग हैं ह्यूमन से? Because उनके अंदर क्या है, पेयर्ड सेरिब्रल हेमिस्फीयर, ये तो दोनों में ही है, ठीक है, हेपेटिक पोर्टल सिस्टम दोनों में ही है, न्यूक्लिएटेड आर बी सी सिर्फ frog के पास है, thyroid as well as parathyroid तो दोनों में ही है, ठीक है। दो हज़ार ग्यारह का ही क्वेश्चन है, ureters act as urinogenital ducts in, ये रिपीट क्वेश्चन है, ये मैंने भी आप लोगों को दे दिया है पहले प्रैक्टिस करने के लिए। यूरेटर्स यूरिनोजेनिटल डक्ट्स की तरह कहां पर एक्ट करते हैं? सिर्फ ह्यूमन मेल्स नहीं, सिर्फ मेल फ्रॉग्स में। ह्यूमन मेल्स में ऐसा नहीं होता बेटा, ह्यूमंस में यूरेटर्स अलग है और जो यूरिथ्रा है वो बिल्कुल अलग है, ठीक है। Then next question nineteen ninety three, mucus helps frogs in forming, mucus से क्या कर पाता है frog? Thank you देव बेटा, thank you so much, आपको मेरी बायोटेक की क्लास अच्छी लगी, thank you so much, thank you so much. तो क्या I hope ये आपके काम आए और आपके दोस्तों के भी काम आए। मॉइस्ट स्किन बनाने के लिए म्यूकस जो है हेल्प करेगा। Bull frog of India is, bull frog का साइंटिफिक नेम क्या है? Rana tigrina, Rana sylvatica, Rana catesbeiana, Rana esculenta. Rana tigrina. Addition of trace of thyroxine और iodine in water containing tadpoles will, हालांकि आपके सिलेबस में नहीं है बट आपको पता होना चाहिए, जिस पानी में टैडपोल है अगर आप उसमें थायरोक्सिन या थायराइड हार्मोन ऐड कर दोगे तो वो बहुत जल्दी एडल्ट बन जाएगा, क्योंकि मेटामॉर्फोसिस में थायराइड हार्मोन का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हाथ होता है। आयोडीन क्या है, because thyroid hormone बनाने के लिए आयोडीन चाहिए होता है, तो आयोडीन भी ऐड करोगे तो सेम इफेक्ट आएगा, they will hasten their metamorphosis. चलिए इसी के साथ ही ये क्लास खत्म होती है। I hope आपको समझ में आ गया है बहुत अच्छी तरीके से। अगर कोई भी डाउट है तो मैं चाहती हूँ आपको कमेंट सेक्शन में लिखिए। अगर आपको समझ में आ गया है तो मैं ये चाहती हूँ कि आप कमेंट सेक्शन में जरूर मुझे बताइए। क्लास अगर आपको अच्छी लगी है तो क्लास को जरूर लाइक कीजिए और आप वेट कीजिए मेरी अनाउंसमेंट का, बहुत जल्दी ही ऐप लॉन्च हो जाएगी, आप लोगों के लिए क्रैश कोर्स आ जाएगा। neet दो हज़ार चौबीस की कमान biology की आपकी मैं संभाल लूंगी, आप टेंशन मत लीजिए, ठीक है। क्रैश कोर्स में ही अगर आपने कोई चैप्टर, मैं रेकमेंड करूंगी पहले से थोड़ा सा पढ़ा हुआ हो तो क्रैश कोर्स बहुत अच्छा हो पाता है, क्योंकि एकदम से नया चैप्टर क्रैश कोर्स में आपको बहुत ही कंडेंस्ड फॉर्म में दिया जाता है। आपको बताएंगे, मतलब जैसे मान लो frog है, ऐसे रिवीजन होगा, अच्छा ठीक है डाइजेस्टिव सिस्टम में ये डायग्राम है, ये ऐसा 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 है, ठीक है, रेस्पिरेटरी सिस्टम में देखो यहाँ से ऐसा है। आपको छोटे बच्चे की तरह ना वो नहीं किया जाता, स्पून फीड नहीं किया जाता कि जैसे अभी मैंने दो घंटे में frog समझाया है, ठीक है, ऐसे ऐसे करके, तो वहां पे थोड़ा फास्ट रहेगा। तो मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगी कम से कम एक बार रीडिंग करें चैप्टर की, कुछ समझ में आएगा कुछ नहीं समझ में आएगा वो क्रैश कोर्स में क्लियर हो जाएगा, लेकिन रीडिंग करें, हो सके तो डिटेल्ड लेक्चर्स लगा लें, ऑलरेडी यूट्यूब पे पड़े हैं। फिर जो क्रैश कोर्स में मजा आएगा ना, क्योंकि क्रैश कोर्स एकदम से थोड़े हो जाएगा, तीन महीने चलेगा, आप पहले पढ़ के आ जाए चैप्टर। जब आप मान लो आपके बाद आप कहोगे कि मैम पाँच जनवरी से क्रैश कोर्स शुरू है, ठीक है, तो अभी तो मेरे पास पंद्रह ही दिन है, मैं कैसे कवर कर लूँ? आप कुछ चैप्टर्स कवर कर लीजिए पंद्रह दिन में, पांच चैप्टर कवर कवर कर लीजिए, ठीक है। आप साथ साथ पहले थोड़ा सा पहले थोड़ा पढ़ के आओ, फिर जो क्रैश कोर्स का मजा है ना, फिर जो उसका इफेक्ट है, फिर वो जो हम रिजल्ट निकालेंगे ना क्रैश कोर्स से, उसका कोई मुकाबला नहीं होगा, ठीक है। सो रिजल्ट अगर दो हज़ार चौबीस का आपने निकालना है तो आपको मेरे साथ होना पड़ेगा, आपको मेरा साथ देना पड़ेगा, ठीक है। और वो तो जो गिफ्ट्स मैंने दो हज़ार तेईस वाले बच्चों के लिए रखा था, ये चौबीस के लिए भी होगा। तीन सौ साठ में से तीन सौ साठ जो लाएगा उसे मैं आईफोन दूंगी अपनी तरफ से। आप अगर मेरे ऑफिस नहीं आ पाएंगे, आप दिल्ली तक आ जाओ, मैं दिल्ली तक आ जाऊंगी। आप दिल्ली तक नहीं आ पाओगे, मैं आपके घर देके जाऊंगी आईफोन, ठीक है। और तीन सौ पचास से ऊपर भी जो बच्चे नंबर लाएंगे उनके लिए भी मैं गिफ्ट्स रखूंगी। तो हमने रिजल्ट निकालना है, रिजल्ट पे फोकस करना है, दो हज़ार चौबीस का रिजल्ट हमारा होना चाहिए, ठीक है। चलिए जल्दी मिलते हैं, thank you so much.